एक ऐसा शख्स जिसे ये कहकर रिजेक्ट कर दिया गया कि उनके अंदर इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी नहीं है। लेकिन उसी शख्स की इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी ने एक ऐसा फैंटेसी वर्ल्ड क्रिएट किया जो आज भी कायम है। जरा इमेजिन कीजिए, अगर आपके बचपन में मिकी माउस और मिनी माउस जैसे कार्टून कैरेक्टर्स नहीं होते तो आपका बचपन कैसा होता? लेकिन इस शख्स ने हर बच्चे के बचपन को रंगों से भर दिया। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं वॉल्ट डिज्नी की। वॉल्ट एलियास डिज्नी, जो फ़ेमस और सक्सेसफुल अमेरिकी प्रोड्यूसर और डायरेक्टर थे, वो कार्टूनिस्ट थे, गजब के वॉइस आर्टिस्ट थे। उनकी लिखी हुई स्क्रिप्ट पर कई एनिमेटेड फ़िल्में बनी। वो एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन थे। इन सबसे बढ़कर वो हार्ड वर्किंग इंसान थे, जिन्होंने अपनी लाइफ में मिले फेलियर से कभी हार नहीं मानी। वो जुनूनी और जिद्दी इंसान थे। उन्होंने हर वो चीज़ हासिल की जिसका उन्होंने सपना देखा था। उनके रास्ते में कई तरह की परेशानियाँ आईं, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। आज उनकी बनाई गई वॉल्ट डिज्नी कंपनी जिस मुकाम पर है, वो उनके हार्ड वर्क का ही नतीजा है। उनकी वॉल्ट डिज्नी कंपनी फ़िल्म और टीवी प्रोडक्शन में वर्ल्ड की टॉप मोस्ट कंपनी में शुमार है। सिर्फ़ 2000 डॉलर से खड़ी की गई वॉल्ट डिज्नी कंपनी का सालाना टर्नओवर आज 35 अरब डॉलर का है। वॉल्ट डिज्नी एनिमेशन और लाइव एक्शन फ़िल्म प्रोडक्शन में कुछ अलग करना चाहते थे। उनका सबसे पहला कार्टून कैरेक्टर था ऑसवाल्ड द लिटिल रैबिट, जो बहुत पॉपुलर हुआ। इस कार्टून पर उन्होंने कई शॉर्ट एनिमेटेड मूवी बनाई, लेकिन धोखे से वॉल्ट डिज्नी से उनका पहला और favourite cartoon character Oswald the little rabbit छीन लिया गया। इससे वॉल्ट बहुत दुखी हुए। उनकी कंपनी पर इसका बुरा असर पड़ा, लेकिन वॉल्ट ने हिम्मत नहीं हारी और वो ऐसा कार्टून कैरेक्टर बनाने में लग गए जो ऑसवाल्ड से बेहतर हो। तब वो दुनिया के सामने ऐसा कार्टून कैरेक्टर लेकर आए जिसने आते ही तहलका मचा दिया, और वो कैरेक्टर था मिकी माउस। मिकी माउस पर बनाई गई एनिमेटेड शॉर्ट फ़िल्म को लोगों ने हाथों हाथ लिया। मिकी माउस को लोगों का ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिला और देखते ही देखते वो एक ब्रांड बन गया। इसके बाद वॉल्ट डिज्नी एक से बढ़कर एक एनिमेटेड फ़िल्म लेकर आए, जिनके कार्टून कैरेक्टर्स को लोगों ने बहुत पसंद किया। वॉल्ट डिज्नी ने अपनी फ़िल्म में फैंटेसी का एक ऐसा इमेजिनरी वर्ल्ड बनाया जिसे देखकर हर कोई उस दुनिया में खो जाता है। लेकिन वॉल्ट डिज्नी ने फैंटेसी के इस इमेजिनरी वर्ल्ड को सिर्फ़ स्क्रीन पर नहीं दिखाया, बल्कि इसे हकीकत में उतार कर लोगों के सामने रख दिया, जिसे नाम दिया गया डिज्नीलैंड। और ये एक ऐसी जगह थी जहाँ वॉल्ट डिज्नी की दुनिया और उनके कार्टून कैरेक्टर से फेस टू फेस मिलने का मौका मिलता था।
कैलिफोर्निया में बना amusement park Disneyland, Walt Disney की ऐसी क्रिएशन जो सालों से लोगों की फेवरेट बनी हुई है। 1955 में बनाया गया डिज्नीलैंड थीम पार्क अपने आप में अनूठा है, जिसे आज तक कोई कॉपी नहीं कर पाया है। आज उनकी वॉल्ट डिज्नी कंपनी पूरे वर्ल्ड के 11 थीम पार्क की ओनर और लाइसेंस प्रोवाइडर है। एनिमेशन की हिस्ट्री में वॉल्ट डिज्नी सेंट्रल फिगर हैं। टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन में उनका कोई जवाब नहीं है। उनकी कार्टून एनिमेटेड फिल्मों ने और सीरीज ने कई रिकॉर्ड बनाए, जिसके लिए उन्हें कई बड़े और नामी गिरामी अवार्ड मिले। वॉल्ट डिज्नी को मिले ऑनर का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि 1980 में मिले एक प्लैनेट का नाम वॉल्ट डिज्नी के नाम पर रखा गया है। ये ऑनर उन्हें लाइव एक्शन फिल्मों और प्रोडक्शन में उनके कंट्रीब्यूशन के लिए दिया गया था। डिज्नी सिर्फ फिल्मों का प्रोडक्शन नहीं करते थे, बल्कि वो कई तरह के सोशल वर्क में भी इन्वॉल्व थे। हमारी इस ऑडियो सीरीज में हम वॉल्ट डिज्नी की life, उनका स्ट्रगल, उनका फेलियर और success के बारे में अपने लिसनर्स को सुनाएंगे। किस तरह से उन्होंने अपनी छोटी सी कंपनी को वर्ल्ड की टॉप मोस्ट कंपनी बना दिया। Early life of Walt Disney. ये कहानी है एक ऐसे शख्स की जिसने अपनी इमेजिनेशन से दुनिया में अनगिनत बच्चों को एक अलग ही फैंटेसी की दुनिया में पहुंचा दिया। उस शख्स के बनाए कार्टून को देखकर हम लोग बड़े हुए हैं। उन्हें दुनिया के पहले कार्टून कैरेक्टर का जनरेटर कहा जाए तो गलत नहीं होगा। 5 दिसंबर 1901 में शिकागो के इलिनॉय स्टेट में वॉल्ट डिज्नी का जन्म हुआ था। उनका पहला नाम उनके चर्च के मिनिस्टर वॉल्टर के नाम पर रखा गया, तो वहीं उनका मिडिल नेम उनके पिता इलियास डिज्नी के नाम पर था। वो एक साधारण से परिवार में जन्मे थे। उनकी माँ फ्लोरा कॉल डिज्नी एक टीचर थीं, लेकिन जब उनके बच्चे बड़े होने लगे तो उन्होंने बच्चों को अच्छी परवरिश देने के लिए अपनी जॉब छोड़ दी। वॉल्ट डिज्नी के तीन बड़े भाई और एक छोटी बहन थी। इतना बड़ा परिवार होने की वजह से उनके घर का गुजारा अच्छे से नहीं हो पाता था, जिसके चलते उनके पिता दूसरे काम भी किया करते थे। एग्रीकल्चर के अलावा उनके पिता कारपेंटर का भी काम करते थे, तो वहीं वो शाम को मार्केट में फ्रूट्स भी बेचा करते थे। लेकिन इतना सब कुछ करने के बावजूद वॉल्ट डिज्नी के पिता इलियास डिज्नी अपनी फैमिली की ख्वाहिशों को पूरा नहीं कर पा रहे थे। वो अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में नहीं भेज पा रहे थे, इसीलिए उन्होंने अपना खेत बेच दिया ताकि वो अपने बच्चों को एक अच्छी life दे सकें। 1906 में इलियास डिज्नी अपनी फैमिली के साथ इलिनॉइस छोड़कर मार्शलैंड मिज़ौरी में आकर रहने लगे। यहाँ आकर उन्होंने नए तरीके से अपनी life स्टार्ट की। उस टाइम वॉल्ट डिज्नी चार साल के थे और ड्राइंग को लेकर उनका इंटरेस्ट तभी से डेवलप हो गया था।
ड्राइंग को लेकर उनका क्रेज बहुत अलग था। महज चार साल की उम्र में वो पेंटिंग करने लगे थे। वो घर की वॉल और फ्लोर पर भी पेंटिंग कर दिया करते थे। कभी चौक से तो कभी कोयले से वो ड्राइंग बनाते थे। कहा जाता है कि एक बार अपनी छोटी बहन रूथ के साथ मिलकर उन्होंने घर की वॉल पर तारकोल से ही ड्राइंग बना दी थी, जिससे पूरी वॉल काली हो गई थी। वॉल्ट को अपनी इस हरकत पर अपने पिता से बहुत डांट सुननी पड़ी थी, लेकिन उनकी बनाई गई वो ड्राइंग घर की वॉल पर कई साल तक रही। धीरे धीरे ड्राइंग वॉल्ट का जुनून बनने लगा। अब वो सात साल के हुए तब उन्होंने अपने पड़ोस में रहने वाले शख्स के घोड़े की पेंटिंग बनाई। ये पेंटिंग बहुत शानदार बनी थी, लोगों को खूब पसंद आई। वॉल्ट के पड़ोसी ने उस पेंटिंग को खरीद लिया। ऐसा पहली बार था जब वॉल्ट को अपनी बनाई पेंटिंग के पैसे मिले हों। इससे वॉल्ट डिज्नी को एक कॉन्फिडेंस मिला। 1909 में वॉल्ट के पिता ने उनका एडमिशन पास के एक स्कूल में करा दिया, लेकिन इलिनॉय छोड़ने के बाद भी वॉल्ट की फैमिली फाइनेंशियल क्राइसिस से जूझ रही थी। एक बार फिर वॉल्ट के पिता इलियास यहाँ से अपनी फैमिली के साथ कैंसस सिटी शिफ्ट हो गए, जहाँ उन्हें द कैंसस सिटी स्टार और कैंसस सिटी टाइम न्यूज़पेपर के डिस्ट्रीब्यूशन का काम मिल गया। वॉल्ट के पिता के पास काम बहुत ज्यादा था, जिसकी वजह से वॉल्ट और उनके बड़े भाई रॉय को भी उनकी मदद करनी पड़ती थी। वॉल्ट अपने बड़े भाई रॉय के बहुत क्लोज थे। बड़े भाई के साथ साथ रॉय उनके एक अच्छे दोस्त भी थे। वॉल्ट सुबह सुबह साढ़े चार बजे अपने भाई के साथ घर घर न्यूज़पेपर बांटने निकल जाया करते थे। चाहे कड़कड़ाती ठंड हो या फिर झमाझम बारिश, हर सिचुएशन में उन्हें पेपर बांटने के लिए जाना पड़ता था। और हाँ, इसके बदले में उन्हें कुछ नहीं मिलता था, जिसकी वजह से वॉल्ट गुस्सा हो जाते थे। उनका कहना था कि उनके साथ काम करने वाले दूसरे बच्चों को एक वीक के तीन डॉलर मिलते हैं, जबकि उनके पिता उनसे फ्री में काम करवाते हैं। यहाँ तक कि उन्हें पॉकेट मनी भी नहीं दी जाती थी। वॉल्ट के पिता इलियास ने उनका यानी वॉल्ट का एडमिशन कैंसस सिटी के बेंटन ग्रामर स्कूल में करा दिया, लेकिन सुबह जल्दी उठकर न्यूज़पेपर बांटने की वजह से वो काफी थक जाते थे, जिसकी वजह से वो क्लास में पूरी तरह से पढ़ाई पर फोकस नहीं कर पाते थे। वॉल्ट पढ़ने में एक एवरेज स्टूडेंट थे और हाँ, पढ़ाई में उनकी खास दिलचस्पी भी नहीं थी। लगातार छह सालों तक वॉल्ट ने अपने पिता की हेल्प की और न्यूज़पेपर बांटने का काम किया, लेकिन इस दौरान ड्राइंग को लेकर उनका पैशन और क्रेज भी खत्म नहीं हुआ। जब भी उन्हें टाइम मिलता था किसी शांत जगह पर बैठकर वो कार्टून और ड्राइंग बनाया करते थे। स्कूल से फ्री होने के बाद वॉल्ट अक्सर एक बार्बर शॉप पर जाकर ड्राइंग किया करते थे। बार्बर शॉप के ओनर को भी वॉल्ट की ड्राइंग बहुत पसंद आती थी। वो उनकी ड्राइंग को अपनी दुकान पर टांग दिया करता था, जिससे कि आने जाने वाले लोगों की उस पर नजर पड़ती रहे। अपनी ड्राइंग की वजह से वॉल्ट को बहुत अप्रिसिएशन मिलती थी।
जब वॉल्ट 14 साल के हुए, तब उन्होंने कैंसस सिटी आर्ट इंस्टीट्यूट की वीकेंड क्लासेस ज्वाइन की, जहाँ उन्होंने ड्राइंग की बारीकियाँ सीखी। 1917 में वॉल्ट ने मैकिनले हाई स्कूल में एडमिशन लिया। उस वक्त फर्स्ट वर्ल्ड वॉर छिड़ चुका था। वॉर के दौरान वॉल्ट डिज्नी स्कूल के न्यूज़पेपर के लिए पेट्रियाटिक कार्टून बनाया करते थे। इसके अलावा वो Chicago Academy of Fine Arts में नाइट क्लासेस भी लेते थे। वॉल्ट वॉर में भाग लेना चाहते थे, लेकिन एज कम होने की वजह से वो रिजेक्ट हो गए। उस वक्त वो सत्रह साल के थे, जबकि आर्मी में जाने के लिए 18 साल की एज कंपलसरी थी। लेकिन रेड क्रॉस एंबुलेंस में 17 साल के वॉलंटियर्स को लिया जाता था। तब उन्होंने फेक पेपर बनवाए और उन पर अपनी माँ के साइन करवाए। इसके बाद वॉल्ट ने रेड क्रॉस ज्वाइन कर ली और एंबुलेंस चलाने का भी काम किया। 1918 में वो एक साल के लिए फ्रांस चले गए। कहा जाता है कि ड्राइंग को लेकर वॉल्ट में इस कदर जुनून था कि उन्होंने एंबुलेंस को कार्टून कैरेक्टर और अपनी ड्राइंग से भर दिया था। वॉल्ट 1919 में फ्रांस छोड़कर वापस अमेरिका आ गए, जहाँ Pesmen Rubin commercial art studio में उन्हें ट्रेनी की जॉब मिल गई। इस कंपनी में उन्होंने एडवर्टाइजिंग के लिए कमर्शियल इलस्ट्रेशंस बनाने का काम किया। इसके अलावा उन्होंने थिएटर प्रोग्राम और कैटलॉग के लिए भी कमर्शियल इलस्ट्रेशंस किए। इसी कंपनी में उनकी दोस्ती यूब इवर्क्स नाम के एक शख्स से हो गई। वो एक बेहतरीन कार्टूनिस्ट थे। जनवरी 1920 में पेसमैन रूबिन फाइनेंशियल क्राइसिस के दौरान से गुजर रही थी। फिर क्या, वॉल्ट डिज्नी और उनके दोस्त ऊब इवर्क्स को कंपनी से निकाल दिया गया। उन्हें ये कहकर जॉब से निकाल दिया गया कि उनके अंदर क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन नहीं है। ये बात वॉल्ट के दिल को चुभ गई और उसी वक्त उन्होंने ठाना कि वो अपनी खुद की कंपनी खड़ी करेंगे। वॉल्ट डिज्नी और ऊब इवर्क्स ने मिलकर इवर्क्स डिज्नी नाम से अपना स्टार्टअप शुरू किया। उन्होंने एक सेकेंड हैंड कैमरा खरीदा और लोकल मूवी थिएटर में डिस्ट्रीब्यूशन के लिए एक से दो मिनट की एनिमेटेड एडवर्टाइजिंग फिल्म्स बनाना शुरू किया। लेकिन उनका ये स्टार्टअप कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने में फेल रहा, जिसके बाद वॉल्ट डिज्नी ने Kansas City film ad company join कर ली, जहाँ उन्होंने कटआउट एनिमेशन टेक्निक सीखी। वॉल्ट इरादों के पक्के थे, वो हर हाल में अपनी कंपनी खोलना चाहते थे। तब उन्होंने लाफोग्राम स्टूडियो नाम से एक कंपनी खोली, जहाँ उन्होंने कई एनिमेटर्स को हायर किया, लेकिन जल्द ही उन्हें फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से अपनी कंपनी बंद करनी पड़ी। वॉल्ट पूरी तरह से बैंकरप्ट हो चुके थे, लेकिन वॉल्ट हार मानने वाले लोगों में से नहीं थे। फिर भी वो फिर से अपनी कंपनी को खड़ा करने की कोशिश करने लगे। जेब में 20 डॉलर और हाथों में एक सूटकेस लिए वॉल्ट जुलाई 1923 में हॉलीवुड पहुँच गए। उस वक्त उनके बड़े भाई रॉय भी लॉस एंजलिस में थे, जहाँ उनका ट्यूबरकुलोसिस का ट्रीटमेंट चल रहा था।
इस हालात में भी वॉल्ट की उनके भाई रॉय ने हेल्प की। रॉय ने अपनी सेविंग के 2000 डॉलर वॉल्ट को दे दिए। इसके बाद वॉल्ट ने अपने भाई रॉय के साथ मिलकर डिज्नी ब्रदर्स स्टूडियो के नाम से कंपनी खोली। बाद में इसी कंपनी का नाम बदलकर द वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस रखा गया। पिछले सौ सालों से ये कंपनी दुनिया भर के लोगों का एंटरटेनमेंट करती आ रही है। वॉल्ट डिज्नी ने अपने भाई रॉय डिज्नी के साथ मिलकर पार्टनरशिप में कंपनी तो खोल ली, लेकिन इस कंपनी को रन करना इतना भी आसान नहीं था। ये बात वॉल्ट भी अपने पिछले एक्सपीरियंस से अच्छी तरह समझ चुके थे। तो फिर उन्होंने कैसे अपनी कंपनी को बुलंदियों तक पहुंचाया? वॉल्ट ने बचपन से ही अपनी life में बहुत स्ट्रगल फेस किए। महज 10 साल की एज में मैगजीन और न्यूज़पेपर बांटे, रेलवे प्लेटफॉर्म पर कोल्ड ड्रिंक, पॉपकॉर्न और पानी की बोतल बेची। जब वो 17 साल के हुए तो एंबुलेंस के ड्राइवर बने। उसके बाद एक कंपनी में इलस्ट्रेटर की जॉब की। वहां से भी उन्हें निकाल दिया गया। लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद वॉल्ट ने अपनी life में कभी हार नहीं मानी। life में मिले स्ट्रगल और फेलियर को उन्होंने पॉजिटिवली लिया और उसी का नतीजा है कि आज उनकी कंपनी वर्ल्ड की टॉप मोस्ट कंपनी में से एक है। इस दुनिया से वॉल्ट के जाने के बाद भी उनका नाम अमर है और आगे आने वाली कई जनरेशन तक उनका नाम यूं ही बना रहेगा। 16 अक्टूबर 1923 में वॉल्ट डिज्नी ने अपने भाई रॉय के साथ मिलकर डिज्नी ब्रदर्स स्टूडियो नाम से एक कंपनी बनाई, लेकिन 1923 में इसका नाम बदलकर वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस रखा गया। वॉल्ट डिज्नी अपनी कंपनी को एक एनिमेशन बिजनेस के लीडर के तौर पर इस्टेब्लिश करना चाहते थे। वॉल्ट ने अपने प्रोडक्शन में लाइव एक्शन फिल्म और टीवी के लिए प्रोडक्शन स्टार्ट किया, लेकिन इससे पहले भी साल 1921 और 22 में वो कंपनी खोल चुके थे, लेकिन दोनों ही बार उन्हें success नहीं मिली। इसीलिए इस बार वॉल्ट उन गलतियों को दोहराना नहीं चाहते थे जो उन्होंने पहले की थी। वॉल्ट ने एनिमेशन शॉर्ट फिल्मों का प्रोडक्शन शुरू किया। ये वो दौर था जब फिल्मों में आवाज़ नहीं होती थी। स्क्रीन पर सबटाइटल लिखे जाते थे ताकि लोग समझ सकें कि वो क्या कह रहे हैं। ज़्यादातर एक्शन के जरिए ही फिल्म में कॉन्सेप्ट को डिस्क्राइब किया जाता था। फिर वहीं कुछ फिल्मों में बैकग्राउंड म्यूजिक भी यूज़ किया जाता था। वॉल्ट डिज्नी ने भी शुरुआत में ऐसी एनिमेटेड शॉर्ट मूवी बनाई जिसमें बैकग्राउंड म्यूजिक का यूज़ किया गया। वॉल्ट ने इसे इतने क्रिएटिव तरीके से बनाया कि देखने वालों को आवाज़ की कमी खली ही नहीं। 1923 में वॉल्ट डिज्नी ने अपनी पहली साइलेंट शॉर्ट फिल्म बनाई जिसका नाम था एलिसेस वंडरलैंड। इसमें चाइल्ड आर्टिस्ट वर्जीनिया डेविस को एनिमेटेड कैरेक्टर के साथ साइलेंट कॉन्वर्सेशन करते दिखाया गया था।
ये फिल्म लोगों को बहुत पसंद आई। इसके बाद New York film distributor Margaret J Winkler Walt Disney से मिली और उन्होंने इस तरह की कॉमेडी शॉर्ट फिल्म सीरीज बनाने के लिए वॉल्ट को ऑफर दिया, जिसे वॉल्ट डिज्नी और उनके भाई रॉय ने एक्सेप्ट कर लिया। कॉन्ट्रैक्ट साइन होने के बाद वॉल्ट और रॉय लॉस एंजलिस शिफ्ट हो गए। आपको जानकर हैरानी होगी कि वॉल्ट डिज्नी ने अपना पहला स्टूडियो एक गराज में खोला था। उन्होंने अपने अंकल रॉबर्ट डिज्नी के गैराज में डिज्नी ब्रदर्स कार्टून स्टूडियो की शुरुआत की थी, जहां उन्होंने एलिस कॉमेडीज के प्रोडक्शन पर फोकस किया था। बाद के कुछ ही महीनों के अंदर वॉल्ट ने लॉस एंजलिस के सिल्वर लेक में हाइपीरियन एवेन्यू में अपना ऑफिस शिफ्ट कर लिया। 1924 में वॉल्ट ने यूब इवर्क्स को भी जॉब पर रख लिया और उन्हें कैंसस सिटी छोड़कर लॉस एंजलिस आने के लिए मना लिया। 1925 में वॉल्ट ने एक इंक आर्टिस्ट लिलियन बाउंस को हायर किया। वॉल्ट ने अपनी कंपनी के लिए लिलियन को हायर किया था, लेकिन कुछ ही वक्त में वॉल्ट को लगा कि लिलियन के बिना उनकी लाइफ इनकम्प्लीट है। फिर क्या, उन्होंने लिलियन को प्रपोज कर दिया। लिलियन को भी वॉल्ट पसंद थे और वो खुशी खुशी उनकी जिंदगी में शामिल हो गई। 1927 तक वॉल्ट ने एलिस कॉमेडीज पर शो बनाए, जो काफी हिट रहे। 1927 में वॉल्ट डिज्नी और यूब इवर्क्स ने एक कार्टून कैरेक्टर बनाया, ओसवाल्ड द लिटिल रैबिट। ये एक जोशीला, ब्रेव और अलर्ट कैरेक्टर था, जिसे साफ सफाई से रहना पसंद था, जिसके कान बड़े थे और पैर लंबे थे। इसके बाद वॉल्ट ने ऑसवाल्ड द लकी रैबिट पर कार्टून सीरीज बनाई, जिसे यूनिवर्सल पिक्चर्स के जरिए विंग कलर पिक्चर्स ने डिस्ट्रीब्यूट किया। वॉल्ट डिज्नी के इस कार्टून कैरेक्टर ने दुनिया भर में धूम मचा दी थी। इसकी success को देखते हुए फरवरी 1928 में वॉल्ट डिज्नी ने ओसवाल्ड सीरीज के प्रोडक्शन के लिए ज्यादा फीस डिमांड की, लेकिन यूनिवर्सल पिक्चर ने धोखे से ऑसवाल्ड द लिटिल रैबिट के सारे राइट्स लीगली अपने नाम कर लिए थे। यूनिवर्सल पिक्चर्स के ओनर मिन्स पेमेंट को बढ़ाने की जगह रिड्यूस करना चाहते थे, लेकिन वॉल्ट इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। सारे राइट्स चले जाने के बाद अब ऑसवाल्ड द लिटिल रैबिट पर वॉल्ट डिज्नी का कोई अधिकार नहीं था। ये सुनकर वॉल्ट को धक्का लगा। वहीं मिन्स ने वॉल्ट डिज्नी की कंपनी के कई एनिमेटर्स और आर्टिस्ट को सीधे अपने साथ काम करने के लिए मना लिया था। मिन्स ने वॉल्ट डिज्नी के चार बड़े artist Herman Ising, Carman Maxwell और फ्रिट्ज़ फ्रेलिंग को यूनिवर्सल पिक्चर्स के लिए काम करने के लिए तैयार कर लिया, लेकिन वो यूब इवर्क्स को खरीदने में नाकाम रहे। इस धोखे के बाद वॉल्ट डिज्नी बुरी तरह से टूट गए। उनकी कंपनी को फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजरना पड़ा। उनकी हालत इतनी खराब हो गई कि वो अपने एम्प्लॉयज को टाइम पर सैलरी भी नहीं दे पा रहे थे। इसकी वजह से एम्प्लॉयज में नाराजगी बढ़ती जा रही थी। वॉल्ट किसी भी तरह से इस सारी सिचुएशन को ठीक करना चाहते थे। तो आखिर कैसे वॉल्ट डिज्नी ने सब कुछ ठीक किया? उन्होंने ऐसा कौन सा कार्टून कैरेक्टर बनाया जिसने उनकी कंपनी को एक अलग पहचान दिला दी?
एक ऐसा चूहा जिसके बड़े बड़े कान हैं, जिसके हाथों में ग्लव्स हैं, जिसके पैरों में बिग येलो शूज़ हैं और वो रेड शॉर्ट्स पहनता है। कुछ ऐसा ही था वॉल्ट डिज्नी का नया cartoon character Mickey Mouse. Mickey Mouse को बनने और इसके नेमिंग की कहानी भी बहुत इंटरेस्टिंग है। मिकी माउस से पहले Walt Disney Oswald the little rabbit character से फ़िल्में बना रहे थे, लेकिन 1928 में इसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया। कहा जाता है कि धोखे से फ़िल्म डिस्ट्रीब्यूटर जे विंकलर और उनके पति चार्ल्स मिन्स की कंपनी यूनिवर्सल पिक्चर्स ने ऑसवाल्ड द लिटिल रैबिट के सारे राइट्स अपने नाम कर लिए थे, जिसकी वजह से वॉल्ट डिज्नी को बहुत शौक लगा था। इसी की वजह से उनकी कंपनी को बहुत बड़ा लॉस हुआ था। ऐसे में उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करें। तब वॉल्ट डिज्नी थोड़े दिनों के लिए अपनी वाइफ लिलियन के साथ बाहर चले गए, लेकिन तब वो किसी नए कार्टून कैरेक्टर के बारे में सोच रहे थे। वॉल्ट ऐसा कार्टून कैरेक्टर बनाना चाहते थे जो ऑसवाल्ड द लिटिल रैबिट की टक्कर का हो, क्योंकि ऑसवाल्ड द लिटिल रैबिट पहले ही लोगों का फेवरेट कार्टून कैरेक्टर बन चुका था। तब उनके दिमाग में एक इमेज आई, जिसे उन्होंने ड्राइंग के ज़रिए हकीकत में उतारने की कोशिश की। इस कैरेक्टर को उन्होंने कई बार बनाने की कोशिश की और आखिर में उनके कार्टून ने मिकी माउस की शेप ली। इस कैरेक्टर का आइडिया भी उन्हें चूहे को देखकर ही आया था। कहा जाता है कि एक बार वॉल्ट डिज्नी अपने कमरे में बैठे नए कार्टून कैरेक्टर के बारे में सोच रहे थे। तभी उन्होंने कमरे में चूहे को उछल कूद मचाते देखा और तभी उन्हें अपने नए कार्टून कैरेक्टर का आइडिया आया। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि वॉल्ट डिज्नी ने अपने नए कार्टून कैरेक्टर को मॉर्टिमर माउस नाम दिया था? लेकिन जब उन्होंने अपनी वाइफ लिलियन को ये कार्टून दिखाया तो उन्हें वो बहुत पसंद आया, लेकिन उन्हें उसका नाम पसंद नहीं आया। लिलियन का कहना था कि ये नाम काफ़ी डिप्रेसिव है। तब लिलियन ने वॉल्ट डिज्नी को एक नाम सजेस्ट किया, मिकी माउस। वॉल्ट को भी ये नाम काफ़ी पसंद आया, जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है कि ये एक माउस का कैरेक्टर है। जब वॉल्ट लॉस एंजलिस वापस लौटे तो उन्होंने मिकी माउस पर काम करना शुरू कर दिया। यूब इवर्क्स ने वॉल्ट के साथ मिलकर काम किया, लेकिन इस बार Walt Oswald the little rabbit से कुछ हटकर करना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने अपनी नई कार्टून मूवी में म्यूज़िक का यूज़ किया। लेकिन कार्टून के लिए म्यूज़िक बनाना आसान नहीं था। कार्टून के अलग अलग फ्रेम को एक करके इसे एनिमेटेड किया गया। एनिमेशन बनने के बाद उसका म्यूज़िक तैयार किया जाता है। अब वॉल्ट अपनी इस फ़िल्म को आवाज़ भी देना चाहते थे। इसके लिए उन्हें ऐसी कंपनी की तलाश थी जो वॉइस रिकॉर्ड कर सके। बहुत ढूँढने के बाद उन्हें एक साउंड ट्रैक कंपनी मिली। मिकी माउस की कैरेक्टर को वॉल्ट डिज्नी ने खुद अपनी आवाज़ दी।
वॉल्ट डिज्नी ने मिकी माउस को सबसे पहले 1928 में दुनिया के सामने रखा था। विल्फ्रेड जैक्सन ने मिकी माउस पर बनी शॉर्ट मूवी के लिए म्यूजिक क्रिएट किया था। वॉल्ट डिज्नी की इस नई फिल्म का नाम था स्टीम बोट विली। जब ये फिल्म रिलीज हुई तो इसने तहलका मचा दिया। इस फिल्म को बनाने के बाद वॉल्ट डिज्नी और उनका कार्टून कैरेक्टर मिकी माउस दोनों ही फेमस हो गए। वॉल्ट के इस एक्सपेरिमेंट ने गजब का कमाल दिखाया। मेहनत रंग लाई और स्टीम बोट विली फिल्म हिट हो गई। इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। मिकी माउस ने वॉल्ट डिज्नी को दुनिया भर में फेमस कर दिया। मिकी माउस की वजह से वॉल्ट डिज्नी की कंपनी ने प्रोग्रेस करना शुरू कर दिया। आगे चलकर वॉल्ट ने मिकी माउस क्लब के नाम से कंपनी भी खोली। स्टीम बोट विली की success के बाद वॉल्ट डिज्नी अपने काम में परफेक्शन चाहते थे। वो कभी भी एक बार में हुए शूट से सेटिस्फाइड नहीं होते थे। उन्होंने मिकी माउस को लेकर कई शॉर्ट फिल्म्स बनाई। धीरे धीरे मिकी माउस फेमस होता चला गया। साथ ही साथ अब मिकी माउस की फैमिली भी बड़ी होने लगी। इसमें मिकी माउस की girlfriend Minnie Mouse, friend Goofy और पेट डॉग प्लूटो के साथ साथ और भी कई कैरेक्टर्स जुड़ गए। 1930 तक डिज्नी स्टूडियो भी बहुत बड़ा हो गया था। कई लोगों को इसमें जोड़ा गया। The band concert, brave little tailor और फैंटेशिया समेत मिकी माउस पर वॉल्ट डिज्नी ने करीब 200 मूवी बनाई। मिकी माउस पर ज्यादातर शॉर्ट फिल्म बनाई गई, लेकिन वो कई बार फीचर लेंथ फिल्म में भी दिखाई दिए। एक दिन रेडियो पर वॉल्ट डिज्नी ने Mary had a little lamb song को एक डक की आवाज में सुना। ये आवाज क्लैरेंस नैश नाम के एक शख्स की थी। ये आवाज सुनते ही वॉल्ट डिज्नी को एक आइडिया आया और उन्होंने क्लैरेंस नैश को मीटिंग के लिए बुलाया। वॉल्ट डिज्नी एक कार्टून कैरेक्टर डोनाल्ड डक पर काम कर रहे थे। तब उन्होंने सोचा कि क्यों ना क्लैरेंस नैश की वॉइस को डोनाल्ड डक के लिए यूज किया जाए। फाइनली 1934 में पहली बार डोनाल्ड डक के कैरेक्टर को दुनिया के सामने रखा गया, जिसे क्लैरेंस नैश ने अपनी आवाज दी थी। इसके कुछ सालों बाद डोनाल्ड डक के तीन नेफ्यू को भी इंट्रोड्यूस किया गया और वहीं दो चिपमंक्स चिप एंड डेल को भी वॉल्ट डिज्नी के कार्टून कैरेक्टर्स का हिस्सा बनाया गया। 1932 में मिकी माउस पहली बार कलरफुल अटायर में नजर आया। रेड शॉर्ट्स, येलो शूज और व्हाइट ग्लव्स में एक क्यूट और बिल्कुल नया मिकी माउस लोगों के सामने आया। 1932 में हुए फिफ्थ एकेडमी अवार्ड सेरेमनी में मिकी माउस की फिल्म स्ट्रिप बनाई गई थी, लेकिन इसे पब्लिकली रिलीज नहीं किया गया था। 1935 में मिकी माउस पहली बार ऑफिशियली अपनी पहली colour film the band concert में नजर आया, जिसने मिकी माउस कैरेक्टर को पहले से भी ज्यादा फेमस कर दिया। 1935 में वॉल्ट डिज्नी को मिकी का कैरेक्टर क्रिएट करने के लिए special award League of Nations दिया गया। बाद में मिकी माउस के कैरेक्टर को कई बार रीडिजाइन और अपग्रेड किया गया। हर बार मिकी माउस लोगों को पहले से ज्यादा पसंद आता था।
1950 में मिकी टीवी पर आने लगा। द मिकी माउस क्लब उस समय बच्चों का फेवरेट कार्टून प्रोग्राम हुआ करता था। इंडिया में डिज्नी कार्टून चैनल पर आने वाला show Mickey Mouse Club House बच्चों का फेवरेट कार्टून है, जिसमें मिकी माउस अपनी girlfriend Minnie Mouse, pet dog Pluto के साथ नजर आता है। इसके अलावा इसमें Daisy Duck, Donald Duck, Pete, Clarabelle और गूफी भी नजर आते हैं। आज वॉल्ट डिज्नी का कैरेक्टर मिकी माउस वर्ल्ड का सबसे फेमस और पॉपुलर कार्टून कैरेक्टर है। मिकी माउस को लेकर जो दीवानगी आज से 80-90 साल पहले थी, आज भी वही दीवानगी लोगों के बीच बरकरार है। मिकी माउस सिर्फ फिल्मों में ही नजर नहीं आया, बल्कि मिकी माउस पर कई कॉमिक बुक्स और कॉमिक स्ट्रिप भी बनी थी। फेमस कार्टूनिस्ट फ्लॉयड गॉटफ्रेडसन ने मिकी माउस पर कॉमिक स्ट्रिप तैयार की थी, जो कि 45 सालों तक चली। 1930 से लेकर 1975 तक उन्होंने मिकी माउस स्ट्रिप पर काम किया था। मिकी माउस और डोनाल्ड डक पर बनी कॉमिक बुक्स को दुनिया भर में करीब 46 लैंग्वेजेस में छापा जाता है। इसके अलावा मिकी माउस कैरेक्टर पर कई टीवी सीरीज भी बनी है। मिकी माउस कैरेक्टर पर वीडियो गेम भी बन चुके हैं। 2009 में एपिक मिकी वीडियो गेम की शुरुआत की गई थी। वहीं कई तरह की मर्चेंडाइजिंग में भी मिकी माउस नजर आता है। डिज्नी के पार्क तो मिकी माउस के बिना अधूरे हैं। मिकी माउस ने देखते ही देखते पूरी दुनिया में अपनी पहचान बना ली। आज मिकी माउस एक ब्रांड है, साथ ही वो वॉल्ट डिज्नी कंपनी का आइकन कार्टून कैरेक्टर भी है। मिकी माउस के बाद वॉल्ट डिज्नी ने कई कार्टून क्रिएट किए, जिन पर कई शॉर्ट फिल्म्स बनाई गईं। किस तरह से एनिमेशन और कार्टून की दुनिया में वॉल्ट डिज्नी ने अपना दबदबा बनाया। मिकी माउस पर कई हिट फिल्में बनाने के बाद वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस का सफर बहुत तेजी से आगे बढ़ा। वॉल्ट की कंपनी ने एक से बढ़कर एक कार्टून कैरेक्टर बनाए। इन कार्टून कैरेक्टर्स से बनी शॉर्ट फिल्म्स ने लोगों को खूब एंटरटेन किया। लेकिन एनिमेटेड कार्टून शॉर्ट फिल्म्स बनाने के बाद वॉल्ट डिज्नी ने कार्टून फीचर लेंथ फिल्म बनाने पर फोकस किया, क्योंकि वॉल्ट का मानना था कि अगर वो फीचर लेंथ फिल्म बनाएंगे तो उनसे ज्यादा प्रॉफिट कमाएंगे। एनिमेशन की बाउंड्रीज को और आगे बढ़ाते हुए 21 दिसंबर 1937 में पहली बार वॉल्ट डिज्नी की film Snow White and Seven Dwarfs release हुई। वॉल्ट डिज्नी ने इस फिल्म का प्रोडक्शन 1934 में स्टार्ट किया था, जिसे बनाने में पूरे तीन साल लगे। इस फिल्म पर वॉल्ट ने 1.5 मिलियन डॉलर्स खर्च किए थे। उस दौरान बिजनेस एक्सपर्ट्स का कहना था कि वॉल्ट का ये एक्सपेरिमेंट गलत साबित हो सकता था और कंपनी बैंकरप्ट हो सकती थी, लेकिन वॉल्ट सभी को गलत साबित करना चाहते थे। इस फिल्म पर वॉल्ट डिज्नी और उनकी टीम ने बहुत मेहनत की थी। Snow White and Seven Dwarfs एक फेरी टेल थी, जिसे बनाने के लिए वॉल्ट एनिमल्स को स्टूडियो ले आए।
उन्होंने कई एक्टर्स को हायर किया ताकि एनिमेटर्स अपने एनिमेशन में रियलिटी को उतार सकें। डिज्नी के एनिमेटर्स ने मल्टी प्लान कैमरा डेवलप किया, जिससे एनिमेशन में डेप्थ आई। हालाँकि मल्टीप्लेन कैमरा के डेवलप होने तक फ़िल्म का 80 परसेंट काम हो चुका था, लेकिन बाद के कुछ सीन में मल्टीप्लेन कैमरे का इस्तेमाल किया गया। इसके बाद आई कई मूवीज़ में वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शन ने मल्टीप्लेन कैमरे का इस्तेमाल किया। Snow White and Seven Dwarfs को आर के ओ रेडियो पिक्चर्स ने डिस्ट्रीब्यूट किया था। वॉल्ट ने एक बार फिर से सबको गलत साबित किया। उनकी ये फ़िल्म ज़बरदस्त हिट रही। बॉक्स ऑफ़िस पर वॉल्ट की नई मूवी ने रिकॉर्ड बनाए। ये फ़िल्म कितनी सफल रही थी इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि उन्नीस सौ उनतालीस तक ये फ़िल्म उस समय की सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल और सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बन गई थी। इस फ़िल्म ने 6.5 मिलियन डॉलर की कमाई की थी। जो लोग ये कह रहे थे कि कंपनी बैंकरप्ट हो जाएगी, वहीं Snow White and Seven Dwarfs film से वॉल्ट एनिमेशन और एक्शन फ़िल्म की दुनिया में छा गए। इस फ़िल्म से हुए प्रॉफिट से वॉल्ट डिज्नी ने कैलिफ़ोर्निया के बर्बैंक में इक्यावन एकड़ ज़मीन खरीदी और वहाँ पर ऑफ़िस का कंस्ट्रक्शन शुरू किया। उन्नीस सौ उनतालीस में वॉल्ट डिज्नी का नया ऑफ़िस पूरी तरह से बनकर तैयार हुआ। कैलिफ़ोर्निया की बर्बैंक में आज भी उसी जगह पर कंपनी का हेड ऑफ़िस है। इसके ठीक अगले साल Walt Disney company share market में लिस्टेड हो गई। Snow White and Seven Dwarfs की success के बाद वॉल्ट डिज्नी लगातार आगे बढ़ते रहे। उन्होंने कई एनिमेटेड शॉर्ट्स और फीचर फ़िल्मों का प्रोडक्शन किया। 1940 में वॉल्ट डिज्नी की एक और feature film the Adventures of Pinocchio आई। ये film Italian author Carlo Collodi के बच्चों पर लिखे गए नॉवल पर बेस्ड थी। 1940 में ही डिज्नी की एक और फ़िल्म फैंटेशिया आई, लेकिन ये दोनों ही फ़िल्में कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई। वॉल्ट आगे ही बढ़ते जा रहे थे, लेकिन उन्नीस सौ उनतालीस में एक बार फिर उन्हें नुकसान झेलना पड़ा। दरअसल उन्नीस सौ उनतालीस में सेकेंड वर्ल्ड वॉर की शुरुआत हो चुकी थी। पूरी दुनिया में उथल पुथल मचा हुआ था। ऐसे में वॉल्ट की कंपनी को भी नुकसान होने लगा। वहीं उनकी दोनों फ़िल्में भी ज़्यादा नहीं चली, जिसकी वजह से कंपनी लॉस में चली गई। इस लॉस से बचने के लिए वॉल्ट डिज्नी और उनके भाई रॉय डिज्नी अपनी कंपनी के शेयर्स मार्केट में लेकर आए और उन्होंने कंपनी में कई तरह के कॉस्ट कटिंग शुरू कर दी। इतना ही नहीं, कंपनी के एम्प्लॉयज़ की सैलरी भी कम कर दी गई। इससे कंपनी लॉस में जाने से तो बच गई, लेकिन कंपनी के कई एनिमेटर्स स्ट्राइक पर चले गए। ये स्ट्राइक करीब पाँच हफ़्ते चली। कई एनिमेटर्स ने कंपनी को छोड़ दिया। उस वक्त वॉल्ट डिज्नी की एक और फ़िल्म डम्बो का प्रोडक्शन चल रहा था, जिसे डिज्नी ने सिंपल और कम बजट में प्रोड्यूस किया था। कम बजट की फ़िल्म होने के बावजूद इस फ़िल्म को ऑडियंसेस और क्रिटिक्स का पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला। डम्बो फ़िल्म हेलेन एबरसन और हैरल्ड पर्ल की स्टोरी रोल अ बुक पर बेस्ड थी, जिसमें मेन कैरेक्टर एक हाथी का बच्चा होता है, जिसका नाम होता है जम्बो जूनियर।
लेकिन उसके साथ ही उसे डम्बो कहकर बुलाते थे। उसके बड़े कानों का मजाक उड़ाया जाता था। इस फिल्म में हाथी और चूहा के बीच दुश्मनी को दिखाया गया था। ये फिल्म लोगों को काफी पसंद आई थी। अक्टूबर 1941 में डम्बो की रिलीज के बाद यूएस सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एंटर कर गया। तब डिज्नी के कई एनिमेटर्स को आर्म्ड फोर्सेस में भर्ती कर लिया गया। वहीं डिज्नी के स्टूडियो को टेम्पररी आर्मी ने अपने काम के लिए यूज किया। अमेरिकन गवर्नमेंट ने डिज्नी के स्टूडियो का इस्तेमाल ट्रेनिंग और प्रमोशनल फिल्म्स के प्रोडक्शन के लिए भी किया। डिज्नी ने वॉर और मिलिट्री से रिलेटेड कुछ फिल्मों का प्रोडक्शन किया, जिससे वॉल्ट को अच्छा रेवेन्यू मिला। वॉल्ट ने विक्ट्री थ्रू एयर पावर और एजुकेशन फॉर डेथ जैसी फिल्मों का प्रोडक्शन किया। इस दौरान वॉल्ट डिज्नी अपनी डोनाल्ड डक पर बनने वाली कॉमेडी फिल्मों पर भी काम करते रहे। इसके बाद 1942 में वॉल्ट डिज्नी की एक और फिल्म बाम्बी रिलीज हुई। इस फिल्म का प्रोडक्शन 1937 में स्टार्ट किया गया था, लेकिन वर्ल्ड वॉर और दूसरी फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से ये फिल्म टाइम पर पूरी नहीं हो पाई। फिल्म को पूरा होने में पाँच साल का वक्त लग गया। इस फिल्म को अप्रैल 1942 में रिलीज किया गया, लेकिन ये फिल्म कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई और वॉल्ट को भारी नुकसान हुआ। उन्हें दो लाख डॉलर का लॉस हुआ। 1944 में वॉल्ट डिज्नी पर बैंक ऑफ अमेरिका का चार मिलियन डॉलर का कर्जा था। तब रॉय डिज्नी ने फाइनेंशियल रीजन की वजह से कंबाइंड एनिमेशन और लाइव एक्शन फिल्मों के प्रोडक्शन पर जोर दिया। 1948 में Walt Disney production live action फिल्मों का एक सीरीज लेकर आया, जिसका नाम था ट्रू लाइफ एडवेंचर और सील आइसलैंड। वॉल्ट की फिल्म को बेस्ट शॉर्ट सब्जेक्ट कैटेगरी में एकेडमी अवार्ड मिला। इन फिल्मों की वजह से कंपनी के सारे लोन और कर्ज खत्म हो गए और कंपनी फिर से अच्छे पोजीशन में आ गई। पॉलिटिकली भी वॉल्ट डिज्नी फैमिली का रुतबा बढ़ने लगा और अमेरिका के एक बड़े बिजनेस पर वॉल्ट डिज्नी का कंट्रोल हो गया। 1949 में वॉल्ट डिज्नी अपनी फैमिली के साथ लॉस एंजलिस के होमली हिल्स में बने एक घर में शिफ्ट हो गए। अपने फ्रेंड वार्ड और बेटी किम्बल की हेल्प से वॉल्ट ने अपने बैकयार्ड में रेल रोड बनवाया, जिसे नाम दिया गया Coralwood Pacific rail road. Disney studio के इंजीनियर ने स्टीम इंजन बनाया, जिसे नाम दिया गया लिली बेली। इस इंजन का नाम वॉल्ट डिज्नी ने अपनी वाइफ लिलियम बाउंस के नाम पर रखा था। दोस्तों, सिंड्रेला नाम तो आपने सुना ही होगा, शायद ही कोई होगा जिसे सिंड्रेला की कहानी नहीं पता। आपको बताते चले कि डिज्नी ने 1950 में एक कार्टून कैरेक्टर बनाया था, जिसका नाम था सिंड्रेला। 1950 में डिज्नी प्रोडक्शंस ने सिंड्रेला कार्टून कैरेक्टर पर फिल्म का प्रोडक्शन शुरू किया। आठ साल बाद एक बार फिर वॉल्ट डिज्नी ने एनिमेटेड फीचर फिल्मों पर फोकस करना शुरू किया। इस फिल्म को प्रोड्यूस करने में दो मिलियन डॉलर का खर्चा आया। डिज्नी की फिल्म जबरदस्त हिट रही और इस फिल्म को लोगों का काफी अच्छा रिस्पांस मिला। इस फिल्म की success ने बता दिया कि फीचर लेंथ वाली एनिमेटेड फिल्में अभी भी मार्केट में सक्सेसफुल हैं।
इस फिल्म ने 8 मिलियन डॉलर की कमाई की। 1950 में ही डिज्नी की एक और फिल्म ट्रेजर आइलैंड रिलीज हुई। इसके बाद वॉल्ट डिज्नी की बैक टू बैक कई एनिमेटेड फीचर फिल्म्स रिलीज हुई, जिनमें Alice in the Wonderland, the story of Robin Hood and his Merry Men और पीटर पैन जैसी फिल्में शामिल थी। अब तक आर के ओ पिक्चर्स के साथ वॉल्ट डिज्नी का कॉन्ट्रैक्ट था, लेकिन 1953 में वॉल्ट ने कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया और खुद की डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट खोली, जिसका नाम रखा गया बुएना विस्ता डिस्ट्रीब्यूशन। अब वॉल्ट डिज्नी की कंपनी पूरी तरह से इंडिपेंडेंट होकर काम कर रही थी। 1950 और 60 में वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शन ने हर साल करीब पाँच से छह एनिमेटेड फिल्में रिलीज की। 1950 में वॉल्ट डिज्नी ने टीवी वर्ल्ड में एंट्री की। टीवी पर बिजनेस के लिए वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस ने कोका कोला कंपनी के साथ कोलैबोरेशन किया। एबीसी टीवी नेटवर्क का टीवी पर पहला special programme an hour in Wonderland था। टीवी पर डिज्नी का ये प्रोग्राम सक्सेसफुल रहा। अक्टूबर 1954 में एबीसी नेटवर्क पर डिज्नी की पहली डेली टीवी सीरीज डिज्नीलैंड की शुरुआत हुई, जो सबसे ज्यादा टाइम तक चलने वाली प्राइम टाइम सीरीज बन गई। बच्चों में इस सीरीज को लेकर काफी क्रेज देखने को मिला था। लोग मिकी माउस और डिज्नी के दूसरे कार्टून कैरेक्टर के दीवाने हो गए थे। आगे चलकर वॉल्ट डिज्नी ने डिज्नीलैंड के नाम से थीम पार्क भी बनाया। फिफ्टीज के मिड में वॉल्ट डिज्नी ने एनिमेशन डिपार्टमेंट पर कम ध्यान देना शुरू किया। उन्होंने प्रोडक्शन और ऑपरेशंस का काम सीनियर एनिमेटर्स पर छोड़ दिया, लेकिन वो स्टोरी मीटिंग में हमेशा प्रेजेंट रहते थे। इसके बाद वॉल्ट ने अपने दूसरे वेंचर्स पर फोकस करना शुरू कर दिया था। आखिर वो कौन से वेंचर्स थे जिनकी वजह से वॉल्ट डिज्नी एनिमेशन से हटकर कहीं और चले गए? जानने के लिए सुनते रहिए कुकू एफएम। कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे। डिज्नीलैंड। बच्चों से जब सवाल पूछा जाता है कि वो कहाँ घूमने जाना चाहते हैं, तो ज़्यादातर बच्चों का एक ही जवाब होता है, डिज्नीलैंड। डिज्नीलैंड एक ऐसा प्लेस है जहाँ दुनिया के सभी देशों के बच्चे जाना चाहते हैं। जाना तो चाहेंगे ही, क्योंकि डिज्नीलैंड वॉल्ट डिज्नी का एक ऐसा इमेजिनरी वर्ल्ड है जो इस दुनिया का हिस्सा होकर भी यहाँ का नहीं है। डिज्नीलैंड जाकर आपको एक अलग ही दुनिया का एहसास होता है। फैंटेसी से भरी ये दुनिया बच्चों को खूब अट्रैक्ट करती है। दुनिया की भीड़ भाड़ से दूर ये एक ऐसी जगह है जहाँ आप सपनों की सैर पर निकल जाते हैं। आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि कार्टून बनाते बनाते वॉल्ट डिज्नी ने एक ऐसा वर्ल्ड बनाने के बारे में सोचा जो दुनिया भर के बच्चों का ड्रीम प्लेस बन गया। यहाँ जितना एंजॉय बच्चे करते हैं उतना ही पेरेंट्स भी करते हैं। डिज्नीलैंड को बनाने के पीछे भी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है। डिज्नीलैंड बनाने का ख्याल वॉल्ट डिज्नी को अपनी दोनों बेटियों की वजह से आया था।
डिज्नी की दोनों बेटियाँ डायन एंड शैरन उनकी सबसे पहली Inspiration थी। एक बार संडे को वॉल्ट डिज्नी अपनी दोनों बेटियों को घुमाने के लिए ग्रिफिथ पार्क लेकर गए, लेकिन वॉल्ट की दोनों बेटियाँ इस पार्क में बहुत जल्दी ही बोर हो गई। तब ये देखकर उन्हें ख्याल आया कि क्यों ना वो ऐसा पार्क बनाए जहाँ बच्चे खूब मौज मस्ती कर सकें। इसी के बाद वॉल्ट के दिमाग में Disneyland बनाने का आइडिया आया, जिसके लिए उन्होंने खूब रिसर्च की। Disneyland के कॉन्सेप्ट तक पहुँचने से पहले वॉल्ट डिज्नी ने कई सारे अम्यूजमेंट पार्क विजिट किए थे। अपनी बेटियों के साथ 1930 से लेकर 1940 तक वो कई थीम पार्क में घूमे, जहाँ उन्हें कई आइडियाज मिले, जिसके बाद वॉल्ट डिज्नी ने अपनी एक क्रिएटिव टीम के साथ मिलकर Disneyland थीम पार्क डिजाइन किया। वॉल्ट डिज्नी थीम पार्क के डिजाइनर्स और एनिमेटर्स को इमेजिनियर्स का नाम दिया गया। 1954 में वॉल्ट डिज्नी ने अपने इमेजिनियर्स को अमेरिका के हर अम्यूजमेंट और एंटरटेनमेंट पार्क में भेजा, ताकि वो उन गलतियों को ना दोहराएँ जो दूसरे पार्क में थी। वॉल्ट अपने थीम पार्क को बिल्कुल परफेक्ट बनाना चाहते थे। बाद में Disneyland थीम पार्क को वॉल्ट डिज्नी के सुपरविजन में डिजाइन किया गया। सालों की मेहनत के बाद 27 जुलाई 1955 को वॉल्ट डिज्नी का सपना सच हुआ और वर्ल्ड का पहला Disneyland अम्यूजमेंट पार्क कैलिफोर्निया के अनाहेम में खोला गया था। पार्क की ओपनिंग सेरेमनी को एबीसी मीडिया नेटवर्क पर ब्रॉडकास्ट किया गया था, जिसे करीब 70 मिलियन लोगों ने देखा था। इस पार्क में अलग-अलग थीम की पूरी सीरीज थी। पार्क का हर एक एरिया एक दूसरे से बिल्कुल अलग था। Disneyland को adventure island, frontier land, fantasy land और टुमारो लैंड में डिवाइड किया गया था। पार्क में नैरो गेज रेल रोड भी था। पार्क ओपन होने के एक महीने के अंदर ही बीस हजार लोगों ने Disneyland विजिट किया और पहले एक साल में करीब 3.6 मिलियन लोग Disneyland पार्क में घूमने पहुँचे। 1959 में Disneyland में पहली बार मोनोरेल चलाई गई। Disneyland में एक लोकोमोटिव ट्रेन का नाम वॉल्ट ने अपनी वाइफ लिलियन बाउंस के नाम पर लिली बेली रखा। Disneyland में हर लोकोमोटिव का नाम किसी ऐसे शख्स के नाम पर रखा गया है जिसने वॉल्ट डिज्नी कंपनी में कंट्रीब्यूशन दिया है। 1960 में वॉल्ट ने Disneyland कॉम्प्लेक्स को डेवलप किया। ये एक ऐसा पार्क था जिसमें सिर्फ बच्चे ही नहीं बल्कि बड़े भी खूब एंजॉय करते थे। उस दौर में Disneyland पार्क को लेकर लोगों की जो दीवानगी थी वो आज तक बनी हुई है। वॉल्ट डिज्नी का Disneyland बच्चों के सपनों की एक दुनिया है, जहाँ वो Mickey Mouse, Minnie Mouse, Pooh, Goofy, Pluto, Princess Tiana और टिंकरबेल से मिलते हैं। डिज्नी के कार्टून Disneyland का मेन अट्रैक्शन है। Disneyland के डिज्नी के कैरेक्टर्स हर जगह बस यूँ ही घूमते मिल जाते हैं। इन्हें कॉस्ट्यूम में देखकर ऐसा लगता है कि जैसे आप खुद उनकी दुनिया में पहुँच गए हों।
Disneyland का मेन स्ट्रीट यूएसए यहाँ का पहला बड़ा अट्रैक्शन है। Disneyland थीम पार्क में बनी ये जगह क्वीन विक्टोरिया के टाइम की याद दिलाती है। जैसे ही आप ड्रीमलैंड के अंदर एंटर करते हैं तो सबसे पहले आप मेन स्ट्रीट में ही पहुँचते हैं, जहाँ से आप सेंट्रल प्लाजा तक जाते हैं। इसके बाद आता है एडवेंचर लैंड। ये एक ऐसी जगह है जिसके अंदर जाने के बाद आपको अलग ही थ्रिल फील होगा। एडवेंचर लैंड अंदर से कुछ ऐसा बना है जैसे यहाँ का सिविलाइजेशन और कल्चर ही अलग है। यहाँ का main attraction Indiana Jones Temple of the Forbidden है। यहाँ पेड़ पर टार्जन का घर भी बना है, जिसे देखकर लगता है कि आप टार्जन की दुनिया में ही खो गए हो। Disneyland में न्यू ऑरलियन्स स्क्वायर भी है, जो कि पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन और माउंटेन मैंशन की थीम पर बेस्ड है। फिर आता है फ्रंटियर लैंड। ये लैंड अमेरिकन फ्रंटियर के पायनियर डे थीम पर बना है। वहाँ का main attraction Big Thunder Mountain rail road और मार्क ट्वेन रिवर बोट है, जिन्हें देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल है कि ये सब कुछ सिर्फ एक थीम है, हकीकत नहीं। Disneyland थीम पार्क में एक जगह है बेयर कंट्री, जहाँ एंटर करते ही भालू की आवाज़ सुनाई देती है। ये आवाज़ इतनी डरावनी होती है जैसे सच में कोई भालू आपके पीछे पड़ गया हो। यहाँ पर आप भालू को गाना गाते हुए भी सुन सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ पर भालू के कई स्टंट भी देखने को मिलेंगे। बेयर कंट्री में बने स्प्लैश माउंटेन और डार्क राइड भी काफी पॉपुलर है। फिर आता है फैंटेसी लैंड, जो आपको अलग ही फैंटेसी वर्ल्ड में पहुँचा देता है। यहाँ आपको ऐसा लगेगा जैसे आप किसी दूसरे यूनिवर्स में पहुँच गए हों। यहाँ का मेन अट्रैक्शन डार्क राइड्स और चिल्ड्रन राइड्स हैं। इन सब के बाद आता है मिकी टून टाउन। ये जगह Disneyland का एक ऐसा अट्रैक्शन है जो वॉल्ट डिज्नी का बेस है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि Disneyland में मिकी टून टाउन को जगह काफी सालों बाद मिली। 1993 में मिकी टून टाउन को खोला गया था। यहाँ मिकी माउस और मिनी माउस का घर है। और सबसे आखिरी में आता है टुमारोलैंड। ये वॉल्ट डिज्नी की आने वाली कल की ब्यूटीफुल इमेजिनेशन थी। ये थ्रिलिंग से भरा एक ऐसा इंटरेस्टिंग वर्ल्ड है जहाँ आप फ्लैश माउंटेन, मोनोरेल और दी एस्ट्रो ऑर्बिटर को रियल लाइफ में फील कर सकते हैं। Disneyland में घूमने के लिए रेल रोड, मोनोरेल सिस्टम और बैटरी कार हैं, जिससे आप आसानी से एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। यहाँ आकर आप एक अलग दुनिया को फील कर सकते हैं। अब तक करीब 55 करोड़ से ज्यादा लोग Disneyland विजिट कर चुके हैं। 2007 में डेढ़ करोड़ लोगों ने Disneyland विजिट किया था। कैलिफोर्निया की तरह ही हांगकांग, पेरिस, टोक्यो और शंघाई में भी Disneyland थीम पार्क बनाए गए हैं। जापान में ओरिएंटल लैंड कंपनी ने अमेरिका से बाहर पहला डिज्नी थीम पार्क बनाने के लिए डिज्नी प्रोडक्शंस के साथ कोलैबोरेशन किया और अप्रैल 1983 में टोक्यो में Disneyland खोला गया।
2005 में Disneyland थीम पार्क की 50th anniversary celebrate की गई। इसी साल 12 सितंबर को हांगकांग में अमेरिका के बाहर दूसरा Disneyland खोला गया। इस तरह से एक के बाद एक पूरी दुनिया में डिज्नी के करीब 11 थीम पार्क खोले गए हैं। Disneyland थीम पार्क के बाद वॉल्ट डिज्नी के बहुत सारे प्लान थे, जिन्हें वो एक एक करके पूरा करने में लगे हुए थे। लेकिन नवंबर 1966 में वॉल्ट डिज्नी को अचानक पता चला कि उन्हें जानलेवा बीमारी लंग कैंसर है, जो आखिरी स्टेज में था। दिसंबर 1966 में वॉल्ट इस दुनिया से चले गए। तो आखिर वॉल्ट डिज्नी की डेथ के बाद उनके सपनों का क्या हुआ? जानने के लिए चलते हैं अपने अगले एपिसोड पर। वॉल्ट डिज्नी ने अपना हर वो ड्रीम पूरा किया जो उन्होंने देखा था। उन्होंने लाइव एक्शन फ़िल्म प्रोडक्शन से अपनी कंपनी को एस्टैब्लिश किया। उन्होंने अपने ड्रीम प्रोजेक्ट Disneyland को पूरा किया। वो डिज्नी वर्ल्ड बनाना चाहते थे, लेकिन अपने इस सपने को पूरा नहीं कर पाए। उनके इस सपने को साकार करने में उनकी सांसों ने साथ नहीं दिया। इस सपने को पूरा करने से पहले ही उनकी डेथ हो गई। भले ही वॉल्ट अपने सपने को पूरा नहीं कर पाए, लेकिन उनके बड़े भाई और बिज़नेस पार्टनर रॉय डिज्नी ने इसे पूरा किया। WaltDisney world. वॉल्ट डिज्नी का एक ऐसा ब्यूटीफुल ड्रीम था जिसका स्लोगन है the most magical place on earth. Walt के इस ड्रीम को उनके बड़े भाई रॉय डिज्नी ने बड़ी मेहनत से पूरा किया। उन्होंने डिज्नी वर्ल्ड वैसा ही बनाया जैसा वॉल्ट चाहते थे। वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड इस दुनिया का इतना खूबसूरत डेस्टिनेशन है जहाँ हर कोई जाना चाहता है। Disneyland के सक्सेसफुल होने के बाद वॉल्ट डिज्नी एक ऐसा ड्रीम प्लेस बनाना चाहते थे जहाँ लोग कुछ दिन रुक कर एंजॉय कर सकें, जहाँ रिजॉर्ट हो, थीम पार्क हो और साथ ही साथ वो जगह घूमने लायक भी हो। नवंबर 1965 में वॉल्ट डिज्नी ने डिज्नी वर्ल्ड बनाने का अनाउंसमेंट किया, जिसमें थीम पार्क, होटल, रेस्टोरेंट और एक ऐसी मॉडल सिटी को बनाने का प्लान था जहाँ पहुंचकर लोग खूब एंजॉय कर सकें। ये डिज्नी वर्ल्ड फ्लोरिडा के पास ऑरलैंडो में बनाए जाने का प्लान था, जिसे नाम दिया गया फ्लोरिडा प्रोजेक्ट। लेकिन अपने इस सपने को हकीकत में बनाने से पहले ही वॉल्ट डिज्नी को अपनी जानलेवा बीमारी के बारे में पता चला। वॉल्ट डिज्नी को लंग कैंसर था। उनका लंग कैंसर आखिरी स्टेज पर था और उन्हें बीमारी के बारे में बहुत देर से पता चला। नवंबर 1966 में वॉल्ट डिज्नी को लंग कैंसर की बात पता चली थी। कैंसर डायग्नोसिस होने के महज एक महीने के अंदर ही वॉल्ट इस दुनिया को छोड़कर चले गए। 15 दिसंबर 1966 में वॉल्ट डिज्नी की डेथ हो गई, जिसके बाद वॉल्ट डिज्नी का ये प्लान पोस्टपोन हो गया। लेकिन वॉल्ट डिज्नी के बड़े भाई और उनके बिज़नेस पार्टनर रॉय डिज्नी हर हाल में अपने भाई के इस सपने को पूरा करना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने अपना रिटायरमेंट भी टाल दिया।
फ्लोरिडा में डिज्नी वर्ल्ड बनाने के लिए रॉय को कई लीगल प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा। यहाँ तक कि ज़मीन से जुड़ा केस भी कोर्ट में गया। लेकिन सारी प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए रॉय डिज्नी ने 1967 में डिज्नी वर्ल्ड रिजॉर्ट का कंस्ट्रक्शन शुरू करवाया। 1971 में the magic kingdom Disney world में पहला थीम पार्क और रिजॉर्ट बनाया गया। इस डिज्नी वर्ल्ड को ओरलांडो सिटी के पास बे लेक और लेक बुएना विस्ता के पास बनाया गया, जिसे 1 अक्टूबर 1971 में लोगों के लिए खोल दिया गया। इसकी ओपनिंग के दिन ही रॉय डिज्नी ने डिज्नी वर्ल्ड का नाम बदलकर वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड कर दिया। इसका नाम बदलने के पीछे उनका मकसद था कि लोगों को यह हमेशा याद रहे कि डिज्नी वर्ल्ड को खोलने का सपना वॉल्ट डिज्नी का था। लेकिन अपने भाई के सपने को पूरा करने के महज दो महीने बाद 20 दिसंबर 1971 में रॉय डिज्नी को पैरालिसिस का अटैक आया और उनकी भी डेथ हो गई। इसके बाद वॉल्ट डिज्नी कंपनी की बागडोर डॉन टाटम, कॉर्ड वॉकर और वॉल्ट डिज्नी के सन इन लॉ रॉन मिलर के हाथ में आ गई। इन सभी को वॉल्ट और रॉय डिज्नी ने ट्रेनिंग दी थी। बाद में प्लानिंग और लेआउट के हिसाब से धीरे धीरे डिज्नी वर्ल्ड में कई सारे बदलाव और डेवलपमेंट हुए। 1972 में रॉय डिज्नी की डेथ के बाद डिज्नीज विलेज रिजॉर्ट ओपन किया गया। लेक बुएना विस्ता के पास गोल्फ कोर्स बनाया गया। उसके बाद the golf resort, Tom Sawyer Island, Pirates of the Caribbean, Discovery Island, Space Mountain, shopping village के साथ साथ और भी बहुत से वेंचर वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड में खोले गए। फर्स्ट मई 1977 में डिज्नी वर्ल्ड में द इम्प्रेस लिली के नाम से एक पेडल स्ट्रीमर बनाई गई। 1982 में एपकॉट सेंटर बनकर तैयार हुआ, जिसका पूरा नाम है experimental prototype community of tomorrow. 1989 में वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड में हॉलीवुड स्टूडियोज बना और उसके बाद 1998 में एनिमल किंगडम बनाया गया। ये वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड का चौथा थीम पार्क था। वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड में चार थीम पार्क, दो वाटर पार्क, इकतीस थीम रिजॉर्ट, कई गोल्फ कोर्स और करीब छह होटल्स हैं, जहां कैंप रिजॉर्ट और आउटडोर शॉपिंग सेंटर के साथ साथ कई एंटरटेनमेंट प्लेसेस भी हैं। ये डिज्नी वर्ल्ड पच्चीस हजार एकड़ के एरिया में फैला हुआ है। 2018 में वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड इस दुनिया का मोस्ट विजिटेड वेकेशन रिजॉर्ट बन गया था। 58 मिलियन से ज्यादा लोग वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड घूमने आ चुके हैं। अक्टूबर 2020 में कोविड 19 के टाइम में वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड में केवल 25 प्रतिशत लोगों को ही एंट्री की परमिशन दी गई थी, लेकिन अब एक बार फिर वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड दुनिया के लाखों करोड़ों लोगों का एंटरटेनमेंट करने के लिए तैयार है।
वॉल्ट डिज्नी के इस दुनिया से जाने के बाद उनके भाई रॉय डिज्नी ने वॉल्ट का सपना पूरा किया। लेकिन उनके जाने के बाद अपनी कंपनी के लिए वॉल्ट डिज्नी ने जो वैल्यूज़ बनाई थी, उसी लेगेसी को आने वाली जनरेशन ने फॉलो किया। वॉल्ट डिज्नी की डेथ के बाद कैसा रहा वॉल्ट डिज्नी कंपनी का आगे का सफ़र? जानने के लिए सुनते रहिए कुकू एफएम। कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे। वॉल्ट डिज्नी की इमेजिनेशन, उनकी एनर्जी, उनके ह्यूमर और उनके कार्टून्स ने दुनिया भर के बच्चों को एक गिफ्ट दिया। वॉल्ट के जाने के बाद उनकी अगली जनरेशन ने वॉल्ट की लेगेसी को आगे बढ़ाया। इंडियन फ़िल्मों के फ़ेमस एक्टर, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर राज कपूर ने एक बार अपनी फ़िल्म मेरा नाम जोकर में कहा था, show must go on. Walt Disney के जाने के बाद भी वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शन का काम नहीं रुका। डिज्नी की डेथ के बाद 1967 में दो एनिमेटेड फीचर फ़िल्म रिलीज़ की गई, जिन पर वॉल्ट डिज्नी ने एक्टिवली काम किया था, द जंगल बुक और द हैप्पीएस्ट मिलियनेयर. इसके अलावा 1968 में द लव बग और the computer wore tennis shoes release हुई। The computer wore tennis shoes में डिज्नी के नए कैरेक्टर कर्ट रसल ने एक्टिंग की। सेवेंटीज में वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस ने फैमिली मूवीज़ बनाना जारी रखा। 1975 में escape to the witch mountain और 1976 में फ्रीकी फ्राइडे रिलीज़ हुई, जो बॉक्स ऑफ़िस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई। लेकिन 1973 में रिलीज़ हुई फ़िल्म रॉबिन हुड, 1977 में द रेस्क्यूअर्स और 1981 में आई film the fox and the hound को success मिली और ये फ़िल्में सुपरहिट रही। फ़िल्म स्टार वॉर की success से इंस्पायर होकर डिज्नी स्टूडियो ने 1979 में अपनी पहली science fiction film the black hole का प्रोडक्शन किया। The black hole Disney productions की पहली फ़िल्म थी, जिसे पीजी रेटिंग दी गई थी। पीजी रेटिंग किसे कहते हैं, ये भी जान लेते हैं। जब आप कोई फ़िल्म देखने जाते हैं तो फ़िल्म जैसे ही स्टार्ट होती है तो एक डिस्क्लेमर आता है कि उस फ़िल्म को कौन देख सकता है। बहुत सारी फ़िल्में ऐसी होती हैं जिसे बच्चों को देखने के लिए मना किया जाता है, तो वहीं कुछ फ़िल्में होती हैं जिन्हें सब देख सकते हैं। यही पीजी रेटिंग होती है। फ़िलहाल द ब्लैक होल के बाद डिज्नी प्रोडक्शंस की कई फ़िल्में आईं जिन्हें पीजी रेटिंग दी गई, जिसमें टेक डाउन और ट्रोन जैसी फ़िल्में शामिल थी। 1980 में एक ऐसा दौर आया जब मार्केट में वीडियो कैसेट्स की भारी डिमांड होने लगी। डिज्नी प्रोडक्शंस ने मार्केट का फ़ायदा उठाते हुए वॉल्ट डिज्नी होम वीडियो शुरू किया। Disney Channel, Disneyland, Walt Disney World और फ़िल्मों के प्रोडक्शन से वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस को अच्छी इनकम हो रही थी। फिर भी वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस की फाइनेंशियल ग्रोथ कम थी। 1979 में डॉन ब्लूथ के डिज्नी प्रोडक्शंस छोड़ने के बाद कंपनी घाटे में जा रही थी। कई फाइनेंसर्स ने हाथ खींच लिए और कंपनी के दूसरे वेंचर्स के एक्विजिशन की कोशिश होने लगी। लेकिन 1984 में रॉय डिज्नी के बेटे Roy Edward Disney Paramount Pictures से माइकल आइजनर को डिज्नी प्रोडक्शंस का सीईओ बनाकर ले आए।
उन्होंने आते ही थीम पार्क के एक्सपेंशन और मूवी थिएटर की परफॉर्मेंस पर फोकस किया और कंपनी की स्ट्रैटेजी को बदला। माइकल आइसनर ने 1985 में एक बार फिर टीवी के लिए कार्टून प्रोडक्शन शुरू किया। Disney Adventures of the Gummi Bears and the Woozles ने टीवी पर धमाकेदार एंट्री की। इस दौरान पिनोकियो का होम वीडियो भी रिलीज किया गया, जिसकी जबरदस्त सेल हुई। 1986 में वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस का नाम बदलकर वॉल्ट डिज्नी कंपनी रख दिया गया। इस दौरान करीब छह फिल्में भी रिलीज की गई। 90s में डिज्नी कंपनी ने कई सुपरहिट फिल्में रिलीज की, जिसमें DuckTales the movie, Treasure of the Lost Lamp, Beauty and the Beast, The Rescuers Down Under, Aladdin, The Muppet Christmas Carol, The Lion King, Angels in the Outfield, The Santa Claus, James and the Giant Peach, Hercules और जॉर्ज ऑफ द जंगल शामिल थी। इन फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म किया और लोगों का पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला। 2005 में वॉल्ट डिज्नी कंपनी में सत्ता परिवर्तन हुआ और रॉय एडवर्ड डिज्नी कंपनी के एडवाइजर बनकर लौटे। इसी साल कंपनी ने 3D एनिमेशन में अपना पहला कदम रखा था। 1 अक्टूबर 2005 में रॉबर्ट आइगर ने वॉल्ट डिज्नी कंपनी को बतौर सीईओ ज्वाइन किया। माइकल आइजनर के कंपनी छोड़ने के बाद रॉबर्ट आइगर ने उनकी जगह ली। 2006 में वॉल्ट डिज्नी कंपनी ने एप्पल कंपनी के सीईओ स्टीव जॉब्स से हाथ मिलाया और वो वॉल्ट डिज्नी कंपनी के 7 परसेंट शेयर के ओनर बन गए। साथ ही वो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में से एक बन गए। इसी समय वॉल्ट डिज्नी कंपनी ने पिक्सार कंपनी के साथ डील करते हुए उसे खरीद लिया। लंबे समय तक वॉल्ट डिज्नी कंपनी में अपनी सर्विस देने के बाद 16 दिसंबर 2009 में वॉल्ट डिज्नी के भतीजे और रॉय डिज्नी के बेटे रॉय एडवर्ड डिज्नी की कैंसर से डेथ हो गई। उनके पास कंपनी का एक परसेंट शेयर था, जिसकी कीमत 16 मिलियन डॉलर थी। वो आखिरी डिज्नी थे जो वॉल्ट डिज्नी कंपनी में एक्टिवली वर्क कर रहे थे। रॉय एडवर्ड डिज्नी की डेथ के बाद 31 दिसंबर 2009 में डिज्नी कंपनी ने मार्वल एंटरटेनमेंट का एक्विजिशन कर लिया। मार्वल एंटरटेनमेंट के एक्विजिशन के बाद डिज्नी कंपनी ने उनके प्रोडक्ट के साथ किसी भी तरह की छेड़छाड़ नहीं की और ना ही मार्वल के किसी कैरेक्टर को बदला गया। मार्वल एंटरटेनमेंट उसी तरीके से चलती रही जैसे पहले चल रही थी। अक्टूबर 2010 में वॉल्ट डिज्नी कंपनी की फिल्म टैंगल्ड रिलीज हुई, लेकिन इस फिल्म के बाद कंपनी ने कहा कि वो अब फेरी टेल वाली स्टोरीज के एरा से बाहर आना चाहते हैं। आज वॉल्ट डिज्नी कंपनी चार डिवीजन में ऑपरेट होती है। पहला है वॉल्ट डिज्नी स्टूडियो, जिसमें कंपनी की कार्टून एनिमेटेड शॉर्ट फिल्में, फीचर लेंथ फिल्में, रिकॉर्ड लेबल और प्रोडक्शन शामिल है। दूसरा डिवीजन है पार्क एंड रिजॉर्ट, जिसमें Disneyland, Walt Disney World, cruise line और थीम पार्क का मैनेजमेंट शामिल है। तीसरा डिवीजन है डिज्नी कंज्यूमर प्रोडक्ट्स, जिसमें डिज्नी के कार्टून कैरेक्टर से जुड़े टॉय, कपड़े और दूसरी एक्सेसरीज शामिल हैं। वहीं चौथा है मीडिया नेटवर्क, जिसमें टीवी चैनल्स और एंटरटेनमेंट ऑपरेशन से जुड़े काम पर फोकस किया जाता है।
वॉल्ट डिज्नी वो शख्स थे जिन्होंने एनिमेशन मूवीज़ को पॉपुलर किया। कार्टून कैरेक्टर के ज़रिए बेजान सी दुनिया में कई रंग भरे और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को अलग मुकाम तक पहुँचाया, जिसके लिए वॉल्ट डिज्नी और उनकी कंपनी को कई अवार्ड और ऑनर मिले, जिनकी एक लंबी लिस्ट है। अगले एपिसोड में हम जानेंगे कि वो कौन कौन से अवार्ड थे जिनसे वॉल्ट डिज्नी को नवाजा गया। तो कहीं मत जाइए और सुनते रहिए कुकू एफएम। कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे। 1943 में डेयर फुहार स्पेस के लिए उन्हें एकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। फरवरी 1960 में वॉल्ट डिज्नी को हॉलीवुड वॉक ऑफ़ फेम में दो स्टार के साथ शामिल किया गया था। एक स्टार मोशन पिक्चर्स के लिए और दूसरा टीवी प्रोडक्शन वर्क के लिए दिया गया था। वहीं 1978 में वॉल्ट डिज्नी का famous cartoon character Mickey Mouse Hollywood Walk of Fame में स्टार पाने वाला पहला कार्टून कैरेक्टर बन गया था। वॉल्ट डिज्नी को उनके डेथ के बाद 1986 में टेलीविज़न हॉल ऑफ़ फेम से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा दिसंबर 2006 में कैलिफ़ोर्निया हॉल ऑफ़ फेम और 2014 में एनाहेम वॉक ऑफ़ स्टार्स दिया गया था। इसके अलावा उन्हें 1968 में कांग्रेशनल गोल्ड मेडल से भी नवाजा गया था। वहीं National Association of Theatre Owners ने वॉल्ट को Showman of the World award से सम्मानित किया था। 1991 में वॉल्ट डिज्नी कंपनी की film Beauty and the Beast को बेस्ट फ़िल्म कैटेगरी में एकेडमी अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था। कल्चर, हिस्ट्री और एस्थेटिक्स से जुड़ी वॉल्ट डिज्नी की कई फ़िल्मों को United States National Film Registry में शामिल किया गया है, जिसमें Steamboat Willie, the Three Little Pigs, Snow White and the Seven Dwarfs, Fantasia, Pinocchio, Bambi, Dumbo और मैरी पॉपिंस जैसी फ़िल्में शामिल हैं। इसके अलावा 1998 में अमेरिकन फ़िल्म इंस्टीट्यूट ने वॉल्ट डिज्नी की दो फ़िल्मों Snow White and the Seven Dwarfs और फैंटेशिया को 100 ग्रेटेस्ट अमेरिकन फिल्म्स में शामिल किया था। अमेरिका के अलावा वॉल्ट डिज्नी कंपनी से जुड़े फैमिली मेंबर्स और एम्प्लॉय को दुनिया भर में 950 से ज़्यादा अवार्ड और साइटेशन मिल चुके हैं। वॉल्ट डिज्नी को कई इंटरनेशनल अवार्ड भी मिले, जिसमें 1956 में जर्मनी का Order of the Merit award, 1966 में थाईलैंड का Order of the Crown award, 1943 में मेक्सिको का द एज़टेक ईगल अवार्ड और 1941 में ब्राज़ील का Order of the Southern Cross award शामिल है। वॉल्ट डिज्नी को Harvard University, Yale University, South California University और कैलिफ़ोर्निया यूनिवर्सिटी लॉस एंजलिस से ऑनरी डिग्री से भी सम्मानित किया गया था।
1980 में एस्ट्रोनॉमर ल्यूडमिला काराचकिना ने एक छोटे से प्लैनेट की खोज की थी। वॉल्ट के सम्मान में इस प्लैनेट का नाम उनके नाम पर रखा गया था। इस प्लैनेट का नाम 4017 डिज्नी रखा गया है। इस प्लैनेट के साथ ही वॉल्ट डिज्नी का नाम अब इटर्निटी तक इमॉर्टल रहेगा। दिसंबर 2021 में न्यूयॉर्क के मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम ऑफ आर्ट ने वॉल्ट डिज्नी के सम्मान में इंस्पायरिंग वॉल्ट डिज्नी के टाइटल नेम से तीन महीने का स्पेशल एग्जीबिशन लगाया था। इस सब के अलावा वॉल्ट डिज्नी और कंपनी को और भी बहुत सारे अवार्ड्स और सम्मान मिले। अगर हम उन सारे अवार्ड्स का जिक्र करने लगेंगे तो समय कम पड़ जाएगा। वॉल्ट डिज्नी अपने करियर में काफी सक्सेसफुल थे। उन्हें कई अवार्ड और सम्मान मिले थे, लेकिन जहां अवार्ड और सम्मान होता है वहां कई क्रिटिसिज्म भी झेलने पड़ते हैं। वॉल्ट डिज्नी के डिसीजंस को कई बार क्रिटिसाइज किया गया, यहाँ तक कि वॉल्ट डिज्नी और उनकी कंपनी पर कई तरह के एलिगेशन भी लगे। क्या थे वो क्रिटिसिज्म और एलिगेशन, जानने के लिए चलते हैं अगले एपिसोड पर। वॉल्ट डिज्नी कंपनी वर्ल्ड के लार्जेस्ट मीडिया कॉरपोरेशन में से सबसे पुरानी और बड़ी कंपनी है। ये कंपनी जितनी सक्सेसफुल है उसे उतना ही क्रिटिसिज्म भी झेलना पड़ा है। कई बार कंपनी को उसके कंटेंट को लेकर क्रिटिसाइज किया गया, तो कभी उनकी बिजनेस प्रैक्टिसेस और स्ट्रैटेजीज को लेकर। कई बार उन पर कंटेंट चोरी करने के भी आरोप लगे। कई बार रेसिज्म के मुद्दे को लेकर भी कंपनी मुश्किलों में पड़ गई। कंपनी पर आरोप लगे कि उन्होंने अपने एनिमेशन कंटेंट में ब्लैक लोगों को स्टीरियोटाइप पोर्ट्रेट किया है। पिछले कई सालों से फिल्म क्रिटिक और पेरेंट्स ग्रुप डिज्नी पर रेसिज्म के आरोप लगाते आ रहे हैं। पहली बार वॉल्ट डिज्नी को 1933 में रिलीज हुई उनकी short animated film Mickey's Melodrama को लेकर भी बहुत क्रिटिसाइज किया गया था, क्योंकि इसमें उन्होंने मिकी माउस, गूफी और क्लैरा बेल को ब्लैक फेस में दिखाया था। इसके अलावा Blackbird in Short Who Killed Cock Robin, Sunflower of Half Zebra में ब्लैक कैरेक्टर को स्टीरियोटाइप दिखाया गया था। Song of the South movie में ब्लैक लोगों को स्लेव्स की तरह दिखाया गया था। वहीं पीटर पैन में अमेरिकन इंडियंस को असभ्य और जंगली बताया गया था। इसके साथ ही और भी कई फिल्मों में वॉल्ट डिज्नी पर रेसिज्म के आरोप लगे। हालांकि कुछ क्रिटिक्स का कहना था कि वॉल्ट डिज्नी रेसिस्ट नहीं थे। उनकी कंपनी में कई ब्लैक लोग काम करते थे। उनके साथ उनका बिहेवियर कभी बुरा नहीं था। डिज्नी के अपने स्टार एक्टर जेम्स बास्केट के साथ अच्छे रिलेशन थे। वो उनके कॉलेज फ्रेंड थे। डिज्नी के साथ काम करने वाले जेम्स बास्केट पहले ब्लैक थे जिन्हें ऑनररी एकेडमी अवार्ड मिला था। बाद में जेम्स बास्केट की डेथ के बाद उनकी वाइफ ने डिज्नी को ग्रैटिट्यूड लेटर भी लिखा था, जिसमें उन्होंने हर तरह के सपोर्ट के लिए डिज्नी को थैंक यू कहा था। वॉल्ट डिज्नी की डेथ के बाद उनकी कंपनी कई तरह की कंट्रोवर्सीज से घिरी रही। 1992 में रिलीज हुई एनिमेटेड फिल्म और सीरीज अलादीन को लेकर भी कंपनी पर रेसिज्म के एलिगेशन लगे थे। अलादीन के ओपनिंग सॉन्ग अरेबियन नाइट्स को लेकर अरब अमेरिकी लोगों ने नाराजगी जताई थी, जिसके बाद अरेबियन नाइट सॉन्ग्स के लिरिक्स को बदल दिया गया था।
इलिनॉय यूनिवर्सिटी में मास कम्युनिकेशन के प्रोफेसर जैक शाहीन ने कहा था कि अलादीन एक एंटरटेनिंग अरेबियन नाइट्स फैंटेसी नहीं है। इस सीरीज को उन्होंने क्रिटिसाइज किया था। इसके अलावा वॉल्ट डिज्नी कंपनी पर सेक्सिज्म के भी एलिगेशन लगे थे। क्रिटिक्स का कहना था कि डिज्नी में हमेशा मेल और फीमेल कैरेक्टर के साथ भेदभाव किया गया। साथ ही कंपनी में फीमेल स्टाफ को लेकर भी रवैया बिल्कुल अलग था। 1938 में वॉल्ट डिज्नी कंपनी ने मैरी फोर्ड की एप्लीकेशन को ये कहते हुए रिजेक्ट कर दिया था कि कंपनी क्रिएटिव पोजीशन के लिए गर्ल्स को कंसिडर नहीं करती है। 2009 में मैरी फोर्ड के पोते ने उस रिजेक्शन लेटर को फ्लिकर पर अपलोड कर दिया था, जो उन दिनों काफी चर्चा में रहा था। वहीं डिज्नी की कई फेरी टेल स्टोरीज में फेमिनिस्ट वैल्यूज को कमतर दिखाया गया था। Snow White and the Seven Dwarfs को लेकर भी वॉल्ट डिज्नी कंपनी को क्रिटिसाइज किया गया था। लोगों का कहना था कि स्नो वाइट का कैरेक्टर बहुत हल्का करके दिखाया गया था। हालाँकि बाद में डिज्नी कंपनी ने खुद को ट्रांसफॉर्म किया और डिज्नी की फिल्मों में वुमेन्स कैरेक्टर को काफी स्ट्रॉन्ग दिखाया गया, जो कि Ariel from the Little Mermaid और Belle from the Beauty and the Beast में सामने आया था। वॉल्ट डिज्नी कंपनी पर प्लेजरिज्म यानी साहित्यिक चोरी के भी एलिगेशन लगे हैं। डिज्नी की कई एनिमेटेड फीचर फिल्मों में उन पर चोरी के एलिगेशन लगाए गए थे, जिसमें सबसे ज्यादा notable controversy the Jungle Book से जुड़ी थी, जिसमें कंपनी पर आरोप लगे थे कि जंगल बुक का कॉन्सेप्ट जापानी राइटर ओसामू तेजुका के जंगुरु तेइतेई यानी जंगल सम्राट से लिया गया। जंगल बुक में दिखाया गया सिम्बा का फेमस कैरेक्टर और स्टोरी लाइन की चोरी की गई थी। यहाँ तक कि जंगल के दूसरे एनिमल कैरेक्टर को लेकर डिज्नी कंपनी कंट्रोवर्सी में फंस गई थी। बाद में डिज्नी कंपनी ने अपनी सीरीज और फिल्म जंगल बुक में जंगुरु तेइतेई यानी जंगल सम्राट को क्रेडिट दिया था। उन्होंने वॉल्ट डिज्नी कंपनी पर किसी तरह का केस नहीं किया था। इसके अलावा 2001 में रिलीज हुई कंपनी की एक और film Atlantis the Lost Empire पर प्लेजराइजिंग के एलिगेशन लगे थे। क्रिटिक्स का दावा था कि इस फिल्म का कॉन्सेप्ट जापानी series Nadia of the Mysterious Seas से लिया गया था। खासकर उसके कैरेक्टर डिजाइन और स्टोरी लाइन को कॉपी किया गया था। 2014 में डिज्नी की एनिमेटेड फिल्म फ्रोजन को लेकर भी उन पर प्लेजरिज्म के एलिगेशन लगे थे। एनिमेटर केली विल्सन ने डिज्नी कंपनी पर केस कर दिया था। उनका कहना था कि फ्रोजन का टीजर ट्रेलर उनकी शॉर्ट फिल्म द स्नोमैन से लिया गया था। चार महीने के कोर्ट केस के बाद फेडरल जज ने फैसला केली विल्सन के पक्ष में सुनाया था। इस केस में डिज्नी कंपनी की हार हुई थी और उन्हें कॉम्पेंसेशन देना पड़ा था। 2017 में एक बार फिर डिज्नी कंपनी पर उनकी एनिमेटेड फिल्म जूटोपिया को लेकर फिल्म का टाइटल और आर्ट वर्क चोरी करने का एलिगेशन लगा। इसे लेकर स्क्रीन राइटर और प्रोड्यूसर गैरी गोल्डमैन ने डिज्नी कंपनी पर केस कर दिया था। हालाँकि वॉल्ट डिज्नी कंपनी ने खुद पर लगे सारे आरोपों से इनकार किया था।
अपनी एनिमेटेड फिल्मों में एलजीबीटी रिप्रेजेंटेशन को लेकर भी कई बार कंपनी को क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा। डिज्नी की फिल्मों में दिखाए गए गे कैरेक्टर को फैमिली फ्रेंडली नहीं माना गया। 2017 में रिलीज हुई live action film Beauty and the Beast के रीमेक वर्जन में लेफू को गे कैरेक्टर में दिखाया गया था, जो कि कई लोगों को पसंद नहीं आया था। अमेरिका के बाहर इस तरह की फिल्मों को लेकर वॉल्ट डिज्नी को काफी क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा। इस तरह की फिल्मों को अरब कंट्रीज में अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला। वहां फिल्मों को क्रिटिसाइज किया गया। इस तरह की फिल्मों को रशिया में भी सेंसर कर दिया गया। रशिया में गे प्रोपेगेंडा लॉ लागू है, लेकिन 18 साल से कम एज के बच्चों के लिए इस तरह के कंटेंट पर बैन लगा है। वॉल्ट डिज्नी कंपनी के डिज्नी चैनल को भी कई बार हैवी क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा। कुछ क्रिटिक्स ने 2004 से लेकर 2014 तक डिज्नी एबीसी टीवी ग्रुप के प्रेसिडेंट रहे एन स्वीनी की मार्केटिंग स्ट्रैटेजी को अप्रूव नहीं किया था। टीवी पर दिखाए गए कंटेंट को लेकर कई बार कंपनी मुश्किलों में फंस चुकी है। क्रिटिक्स का मानना था कि डिज्नी का बहुत सारा कंटेंट ऐसा है जो 15 साल से कम एज के बच्चों के लिए नहीं है। success के साथ साथ वॉल्ट डिज्नी और उनकी कंपनी को आलोचनाएं भी फेस करनी पड़ी। वॉल्ट डिज्नी के बारे में तो जान लिया कि उनका बचपन कैसा था, किस तरह से एनिमेशन में उन्होंने अपना करियर शुरू किया और कैसे उनकी वॉल्ट डिज्नी कंपनी दुनिया की बड़ी कंपनियों में शामिल हो गई। तो चलिए लिसनर्स को हम वॉल्ट डिज्नी के परिवार के बारे में बताते हैं। तो कहीं मत जाइए और सुनते रहिए कुकू एफएम। कुकू एफएम सुने जो मन चाहे। वॉल्ट डिज्नी की एक हैप्पी फैमिली थी। वो अपनी फैमिली के बहुत करीब थे। वॉल्ट डिज्नी ने 13 जुलाई 1925 में अपनी कंपनी में काम करने वाली एक एम्प्लॉय लिलियन बाउंस के साथ शादी की थी। लिलियन वॉल्ट डिज्नी की कंपनी में एक आर्टिस्ट थी। अक्सर जब रात को काम करते हुए देर हो जाती थी तो वॉल्ट डिज्नी लिलियन को उनके घर ड्रॉप किया करते थे। धीरे धीरे दोनों में प्यार हो गया और उन्होंने शादी का डिसीजन लिया। वॉल्ट डिज्नी और लिलियन बाउंस की शादी बहुत ही सिंपल तरीके से गिने चुने लोगों के बीच हुई थी। इस शादी में वॉल्ट के पेरेंट्स शामिल नहीं हुए थे। यहाँ तक कि लिलियन ने अपनी शादी में पहनने वाली ड्रेस भी खुद ही बनाई थी। लिलियन के पिता नहीं थे, इस वजह से उनके अंकल ने ही शादी के सारे रिचुअल्स पूरे किए थे। वॉल्ट डिज्नी लिलियन को लाइफ पार्टनर के रूप में पाकर बहुत खुश थे। कंपनी के डिसीजन में वो अक्सर लिलियन की एडवाइस लिया करते थे। जब वॉल्ट डिज्नी अपने फेमस कार्टून मिकी माउस पर काम कर रहे थे, तब मिकी माउस को ये नाम लिलियन ने ही दिया था। उससे पहले मिकी माउस का नाम मॉर्टिमर माउस रखा गया था। मिकी माउस नाम वॉल्ट डिज्नी को भी काफी पसंद आया था।
शादी के बाद लिलियन ने दिसंबर 1933 में अपनी पहली बेटी डायन को जन्म दिया। इसके तीन साल बाद उन्होंने दूसरी बेटी शैरन को दिसंबर 1936 में अडॉप्ट किया था। शैरन एक प्रीमेच्योर बेबी थी। वॉल्ट और उनकी वाइफ लिलियन नहीं चाहते थे कि किसी को पता चले कि उन्होंने अपनी दूसरी बेटी शैरन को अडॉप्ट किया है। वॉल्ट डिज्नी और उनकी वाइफ अपनी दोनों बेटियों को मीडिया से हमेशा काफ़ी दूर रखते थे। वो नहीं चाहते थे कि उनकी दूसरी बेटी शैरन के बारे में चर्चा हो कि वो अडॉप्टेड हैं। यहाँ तक कि अपनी फैमिली में भी वो इस बात को लेकर कोई डिस्कशन नहीं करते थे। अपनी बेटियों को मीडिया से दूर रखने के साथ साथ वॉल्ट ने उनकी सेफ्टी के भी पूरे इंतज़ाम किए थे। वॉल्ट डिज्नी अपनी दोनों बेटियों को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। डिज्नीलैंड को बनाने के पीछे उनकी सबसे बड़ी Inspiration उनकी दोनों बेटियाँ ही थी। दोनों बेटियों की वजह से उन्होंने डिज्नीलैंड की कल्पना की। वॉल्ट डिज्नी के दस ग्रैंड चिल्ड्रन थे। उनकी पहली बेटी डायन के सात बच्चे थे, जबकि शैरन के तीन बच्चे थे। डायन ने रोनाल्ड विलियम मिलर से शादी की थी, जिन्हें रॉन मिलर के नाम से भी जानते हैं। रॉन मिलर 1980 में वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस के प्रेसिडेंट बने थे। उसके बाद 1983 में वो कंपनी के सीईओ बने, लेकिन बाद में कुछ गड़बड़ियों के चलते रॉय डिज्नी के बेटे रॉय एडवर्ड डिज्नी ने उन्हें सीईओ की पोस्ट से ही हटा दिया। उनकी जगह पर माइकल आइजनर को वॉल्ट डिज्नी प्रोडक्शंस का सीईओ बनाया गया। वॉल्ट अपनी वाइफ लिलियन के बहुत क्लोज थे और उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। वॉल्ट ने डिज्नीलैंड में लिलियन बाउंस के नाम से ट्रेन भी चलाई थी, जिसका नाम था Lily Belly train. First world war के बाद जब उन्होंने एनिमेशन की दुनिया में करियर बनाने का मन बनाया था, तभी से वॉल्ट डिज्नी स्मोकिंग करने लगे थे। धीरे धीरे वो चेन स्मोकर बन गए थे। जब वो यंग थे, तभी से बिना फ़िल्टर की पाइप स्मोकिंग करने लगे थे, जिसका असर उनके लंग्स पर पड़ने लगा। धीरे धीरे उनके लंग्स कमज़ोर होने लगे। इस बात का एहसास वॉल्ट को नहीं हुआ, जिसका नतीजा ये हुआ कि वो कैंसर की चपेट में आ गए, लेकिन उन्हें ये बहुत देर में पता चला। नवंबर 1966 में उन्हें पहली बार लंग कैंसर के बारे में पता चला। तब तक बहुत देर हो चुकी थी। वॉल्ट का लंग कैंसर आखिरी स्टेज पर था, जिसका ट्रीटमेंट मुश्किल था। कोबाल्ट थेरेपी से उनका ट्रीटमेंट किया गया, लेकिन ये ट्रीटमेंट उनकी बीमारी पर खास असर नहीं दिखा पाया। दरअसल कैंसर की वजह से उनका ब्लड सर्कुलेशन खराब हो चुका था। 30 नवंबर को ज़्यादा तबीयत बिगड़ने पर उन्हें एंबुलेंस में सेंट जोसेफ हॉस्पिटल ले जाया गया, जहाँ वो कुछ दिनों के लिए एडमिट रहे। डॉक्टरों ने उन्हें बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन 15 दिसंबर 1966 में अपने पैंसठवें बर्थडे के ठीक 10 दिन बाद उन्होंने लंग कैंसर की वजह से इस दुनिया को अलविदा कह दिया। दो दिन बाद उनके लास्ट रिचुअल्स पूरे किए गए। उनकी राख को कैलिफ़ोर्निया के फॉरेस्ट लॉन मेमोरियल पार्क में दफन किया गया। वॉल्ट डिज्नी का इस तरह से अचानक चले जाना कंपनी के लिए ठीक नहीं था, लेकिन उनके भाई और बिज़नेस पार्टनर रॉय डिज्नी ने कंपनी को बखूबी संभाला।
1987 में वॉल्ट डिज्नी की मेमोरी में लॉस एंजलिस में एक कॉन्सर्ट हॉल का कंस्ट्रक्शन कराया गया, जिसके लिए उनकी वाइफ लिलियन बाउंस ने 50 मिलियन डॉलर्स डोनेट किया था। लेकिन कई रीजंस की वजह से इस कॉन्सर्ट हॉल का कंस्ट्रक्शन टाइम पर पूरा नहीं हो पाया। अपने हस्बैंड की डेथ के बाद लिलियन बाउंस ने the California Institute of the Arts के एस्टेब्लिशमेंट में फंडिंग की थी। वॉल्ट के जाने के बाद लिलियन ने आर्ट्स की फ़ील्ड में काफ़ी काम किया। 15 दिसंबर 1977 को लिलियन बाउंस को अटैक आया और इसके अगले ही दिन 16 दिसंबर 1997 को मॉर्निंग में लिलियन बाउंस की अपने घर पर ही डेथ हो गई। हैरानी की बात यह थी कि लिलियन की मौत की ठीक 31 साल पहले 15 दिसंबर के ही दिन वॉल्ट डिज्नी भी इस दुनिया से चल बसे थे। लेकिन एक बात जो सबसे ज़्यादा गौर करने वाली थी, वो ये थी कि वॉल्ट की life में दिसंबर फैक्टर हर जगह था। वॉल्ट डिज्नी खुद दिसंबर में पैदा हुए थे। उनकी दोनों बेटियाँ भी दिसंबर में इस दुनिया में आई और जब वॉल्ट डिज्नी और उनकी वाइफ लिलियन इस दुनिया से गए तो वो भी दिसंबर ही था। लिलियन की डेथ के करीब छह साल बाद 2003 में वॉल्ट डिज्नी कॉन्सर्ट हॉल बनकर तैयार हुआ, जिसे वॉल्ट एलियास डिज्नी को डेडिकेट किया गया। 2009 में डिज्नी की बड़ी बेटी डायन और उनके बेटे वॉल्टर ई डी मिलर ने सैन फ्रांसिस्को में वॉल्ट डिज्नी फैमिली म्यूज़ियम खोला, जिसे वॉल्ट डिज्नी के पोते वॉल्टर मिलर ने खुद डिज़ाइन किया था। इस म्यूज़ियम को खोलने का मकसद क्रिएटिविटी और इनोवेशन को बढ़ावा देना था। तो दोस्तों, ये थी वर्ल्ड फ़ेमस कार्टूनिस्ट की कहानी, जिनकी life कई लोगों के लिए Inspiration है। वो हार्ड वर्कर और फाइटर थे, जिन्होंने हमेशा अपने कंफर्ट जोन से बाहर आकर काम किया। दो बार कंपनी स्टार्ट करने के बाद भी उन्होंने हार नहीं मानी। उनकी जेब में ना पैसा था, ना फाइनेंसर, लेकिन उनके पास हिम्मत थी, जिसकी वजह से उनकी कंपनी टॉप पर पहुँच गई और वो वर्ल्ड के फ़ेमस प्रोड्यूसर्स में से एक बन गए। उन्हें सम्मान भी मिला और क्रिटिसिज्म भी, लेकिन वो दोनों को साथ लेकर आगे बढ़े। तभी आज उनकी डेथ के इतने सालों बाद भी दुनिया उन्हें याद करती है। शिकागो, इलिनॉय में बने वॉल्ट डिज्नी के पुश्तैनी घर को अब म्यूज़ियम में तब्दील कर दिया गया है, ताकि लोग उनकी life को बेहतर तरीके से जान सकें। हमें उम्मीद है कि वॉल्ट डिज्नी और उनकी कंपनी पर बनाई गई ये ऑडियो सीरीज़ आपको ज़रूर पसंद आई होगी। ये सीरीज़ आपको कैसी लगी, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ।